Good morning all of you. आज Salaries के अंदर हम लोग Perquisites पढ़ने जा रहे हैं। येस्टरडे Perquisites का इंट्रोडक्शन हुआ था, मैंने पूरे Perquisites के बारे में एक ब्रॉड आइडिया दिया था और ये बताया था कि Perquisites पढ़ते वक्त तुम्हारा फोकस एग्जेम्पशन पर नहीं होना चाहिए, बल्कि पीवी यानी कि परक्विजिट वैल्यू पे होना चाहिए। Maximum perquisites non monetary nature के होते हैं, तो वहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है to calculate their monetary value which we say P V, perquisite value. तो परक्विजिट पढ़ते वक्त फोकस किस पे होना चाहिए? परक्विजिट वैल्यू पर। अब ग्यारह तरह के Perquisites है जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट जो ऑलमोस्ट हर सम्स में होता है वो होता है घर, Rent Free Accommodation, कि कंपनी ने अगर आपको रहने के लिए घर दिया है तो उसकी वैल्यूएशन, ठीक है, ये सबसे बड़ा परक्विजिट होता है। तो येस्टरडे आरएफए स्टार्ट हो गया था बट कंप्लीट नहीं हुआ था। तो आज की क्लास का एजेंडा क्या है? आज की क्लास में मैंने आरएफए में जो कल पढ़ाया वो हल्का सा एक रिकैप कराऊंगा, Revision, और फिर हम लोग आरएफए में आगे मूव ऑन करेंगे, बैलेंस पोर्शन कंप्लीट करेंगे, that will get over. R F A के बाद अगला परक्विजिट होता है second perquisite, third and fourth perquisite, वो हम लोग आज करेंगे, ठीक है। मोस्ट प्रोबेबली आज हम लोग चार Perquisites कर पाएंगे, पर देखते हैं, डिपेंड्स। स्टार्ट करता हूं मैं, ठीक है। Come to page number twenty three. एकदम इत्मीनान से सारे Perquisites पढ़ना, हड़बड़ी करने का कुछ नहीं है। सोचने की जो तुम्हारी मतलब एक लय होती है ना कि कोई भी चीज़ के बारे में सोच रहे हैं तो सही तरीके से सोचोगे तो तो क्लियर हो जाएगा। अगर एकदम गलत दिशा में चले जाओगे हड़बड़ी के चक्कर में तो गलत होगा। तो शांति से एकदम प्रेम से हम लोग पूरा पढ़ने वाले हैं एक एक। हर परक्विजिट में जो फॉर्मूले होते हैं वो अलग होते हैं। यहाँ तुम सीख रहे हो पंद्रह परसेंट सैलरी, कहीं कुछ और सीखोगे, कहीं कुछ और सीखोगे। तो lot of perquisites are there and all of them have different valuation methods. हमें सब कुछ पढ़ना है और तुम्हारा अप्रोच ये नहीं होना चाहिए कि अभी बस पढ़े क्लास में समझ लिए बात खत्म, नहीं। तुम्हारा अप्रोच होना चाहिए याद करने का कि जो भी वैल्यूएशन के फॉर्मूला हम लोग यहाँ सीख रहे हैं वो तुमको परमानेंट याद रहे, ये तुम्हारा अप्रोच होना चाहिए, ठीक है। कोई भी तुम क्लास, इनफैक्ट खाली मैं इसकी बात नहीं कर रहा हूँ, if you are attending any kind of a class the purpose should not be just to understand the topic और the subject that is being taught by the teacher. The purpose is that you should memorize it, learn it then and there only. Don't create a backlog for yourself. Class attend किया मतलब I have finished the topic, I have learned the topic also. Later on I will do one revision and I will go for exam. That should be your approach, ठीक है। स्टार्ट करते हैं। Rent Free Accommodation, यहाँ एक बार हल्का सा रिकैप करा देता हूँ। नॉर्मल एम्प्लॉयज ही ज़्यादातर आता है, गवर्नमेंट एम्प्लॉयज आता नहीं है। गवर्नमेंट एम्प्लॉयज के केस में government is the employer and they will mention a license fees in the question, so that license fees into the number of months, that will be the answer. तो वो एकदम सिंपल है, ठीक है। ज़्यादा हमारे काम का कौन सा है? नॉर्मल एम्प्लॉयज़ के लिए। नॉर्मल एम्प्लॉयज़ के लिए If the employer owns the accommodation, employer का खरीदा हुआ Accommodation है, तब परक्विजिट वैल्यू स्ट्रेट है पंद्रह परसेंट ऑफ सैलरी, ठीक है। उसमें पॉपुलेशन का चक्कर है, पर वो जल्दी से एग्जाम में आता नहीं है, साढ़े सात परसेंट दस परसेंट मेन है वही पंद्रह परसेंट ऑफ सैलरी। कुछ नहीं बोलेगा तो आप यही मानोगे कि आबादी पच्चीस लाख के ऊपर है। If the accommodation itself is rented by the employer and then given to you, तब आपको दो चीज़ें कैलकुलेट करनी है, पंद्रह percent of salary and the rent paid by the employer. दोनों में से जो भी हायर की लोअर, सर लोअर। Perquisites के फॉर्मूला इस तरह से डिजाइंड है कि उससे तुमको फायदा ही होगा, कम ही वैल्यू निकल के आएगी। तुमको खुशी कब होगा? जब कम वैल्यू निकल के आएगी, ज़्यादा वैल्यू निकल के आएगी? सर कम वैल्यू, क्योंकि परक्विजिट वैल्यू अगर कम होगा तो तुम्हारी सैलरी में हम कम जोड़ेंगे तो तुमसे हम Tax कम लेंगे, है कि नहीं है? तो यहाँ पे डिजाइन ही उस तरह से कि lower of the two values. अच्छा, आपको अगर फर्नीचर भी दिया है उन्होंने, मतलब एक होता है कि घर दिया, घर की कीमत अलग है, तो घर itself is a perquisite value. अब घर के अंदर जो पूरा साजो सामान है, फर्नीचर है, उसकी भी तो कीमत है, तो वो भी हम लोग कैलकुलेट करेंगे और आपके परक्विजिट में जोड़ेंगे। ये बहुत सिंपल है। अगर फर्निशिंग्स जो अंदर का उन्होंने दिया है वो कंपनी का खरीदा हुआ है तो ten percent of the cost, और अगर कंपनी खुद भाड़े पर लेके आपको दिया है तो जो भाड़ा अमाउंट है वही हायर चार्जेस। यहाँ पर सैलरी का कोई वर्ड ही नहीं है। देखो इधर देखो जहाँ मेरा हाथ है, टेन परसेंट ऑफ सैलरी है क्या? उधर देखो हायर चार्जेस, तो यहाँ सैलरी का कोई चक्कर नहीं है, तो बहुत ही आसान है। फर्नीचर का केस बहुत ही आसान है। फर्नीचर में क्या करना है, अगर कंपनी का खरीदा हुआ फर्नीचर है तो टेन परसेंट ऑफ कॉस्ट, और अगर कंपनी ने भाड़े पे लिया है तो भाड़ा, बस एकदम कॉमन सेंस है। तो बहुत सारे फॉर्मूला जो है ना वो एक्चुअली कॉमन सेंस टाइप के हैं, तो इसलिए लंबे याद रह जाते हैं। देखो यार ये कैलकुलस नहीं है, मैं एक सिंपल बात बता देता हूँ। You people are commerce background, तुमने कैलकुलस में तुमको याद होगा डिफरेंशिएशन इंटीग्रेशन का भी नाम सुना होगा ना कैलकुलस में। ये सब तुम चैप्टर्स करते थे, इनमें फॉर्मूले होते थे और बहुत गलीज टाइप के फॉर्मूले होते थे। खास तौर पे सबसे वाहियात होता है इंटीग्रेशन का फॉर्मूलाज, मरे नहीं होता। तो ये वो चीज़ नहीं है, ठीक है। यहाँ बड़ा सिंपल सिंपल लॉजिक, आम जिंदगी की कहानी, आम जिंदगी का फॉर्मूलाज है, तो याद हो सकता है। यहाँ कोई वैसा फॉर्मूला नहीं है कि you need to revise it one thousand times तब जाके याद होगा, ऐसे याद हो जाएगा तुमको, ठीक है। अच्छा, सैलरी का सर यहाँ मतलब क्या होता है आर एफ ए में? B A B C D M, basically आपको सारे मॉनेटरी पेमेंट्स इंक्लूड करने हैं, ठीक है। ये हो गया था अपना। Now these are some special cases, I will go into special cases after some time. फिर मैंने ये फॉर्मेट सिखा दिया था, फॉर्मेट तो कुछ नहीं, कॉमन सेंस है, ठीक है। जोड़ते जाओ और अगर एम्प्लॉय से कुछ रिकवर कर रहे हो तो माइनस कर दो, ठीक है। We did this question ten also, now will do question number eleven. Okay, मेरी बात को गौर से सुनना। पहुंच गए?
यहीं पर सॉल्व करेंगे, ठीक है। ये दिख रहा है अपने क्वेश्चन, और यहीं पर नीचे क्या है, सॉल्यूशन। तो यहीं पर अपने सॉल्व करेंगे, पर पहले मेरे को एक बार सिखा लेने दो, मैं समझा दूंगा ना, it will become very easy for you, ठीक है। ये सम्स जो है ना, ये पिछले सम से काफ़ी डिफरेंट है। एक second, question number eleven start करने जा रहा हूँ, पहले सुन लो, ये डिफरेंट है, ये फुल सैलरी का कंप्यूटेशन है। यहाँ पर हम लोग को पूरी सैलरी कैलकुलेट करनी है। अब तक जो सम्स कर रहे थे उसमें सिर्फ एक अलाउंस कैलकुलेट कर रहे थे या एक परक्विजिट कैलकुलेट कर रहे थे, यहाँ पूरा सम्स है, तो घबराना नहीं, एकदम ईजी होता है। एक एक करके वो लोग आइटम देंगे आपको, बेसिक सैलरी, डीएनएस अलाउंस, फलाना बोनस, फलाना अलाउंस, सब जोड़ते जाओगे तो जोड़ते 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 सब मिल जाएगा। इस पूरे सम्स में मेहनत खाली एक ही जगह है, to calculate the perquisite value of house. वो घर का परक्विजिट, वही मेहनत है। अब एक बात समझो, घर का जो परक्विजिट है उसका आंसर क्या होता है, पंद्रह परसेंट ऑफ सैलरी। पर वो वाली सैलरी की फिगर और यहाँ जो सैलरी की फिगर निकलेगी वो तो डिफरेंट है ना। यहाँ तो आप पूरा डीएनएस अलाउंस लेते हो, जबकि B A B C D M में वो जो सैलरी होता है B A B C D M, उसमें तो सिर्फ डी वन लेते हो, याद है कि नहीं बात? ठीक है। इसमें तो प्रोविडेंट फंड भी लोगे, बाकी सारी चीज़ें भी लोगे, उसमें तो नहीं लोगे ना। तो एक स्टूडेंट से गलती क्या होता है, पहली बार होता है, बाद में नहीं होता, कि जब वो एक नॉर्मल सैलरी का सम कर रहा होता है ना, तो इसमें जो वैल्यू निकल के आता है उसी का पंद्रह परसेंट मल्टीप्लाई कर देता है, तो वो तो कांड हो जाएगा ना। यहाँ पर जितने भी फॉर्मूला है वहाँ सैलरी का जो मीनिंग होता है वो अलग अलग है। कहीं होता है बी डी वन सी, कहीं होता है B A B C D M, कहीं कुछ और होता है, समझ रहे हो? तो तुम जो यहाँ पे सॉल्व करके सैलरी निकालोगे वही उठा के मत ले लेना, वो B A B C D M अलग से निकालना पड़ेगा। Are you okay with this? चलो स्टार्ट करते हैं। Question number eleven, compute R F A. Hello, compute R F A and salary income. Calculator तैयार रखना सब कोई, ठीक है ना, कैलकुलेटर तैयार रखना। ओके, बात करूं मैं इधर अपना sir. Kartik provides you the following information. Basic salary कितना है सर? बारह हजार पर मंथ, तो साल का कितना होता है? एक lakh one forty four, one lakh forty four thousand, ठीक है, that is your basic.
है ना। यहाँ तक ठीक है। नेक्स्ट सेकंड पॉइंट क्या लिखा है सर? डियरनेस अलाउंस, ब्रैकेट में क्या लिखा है? चालीस परसेंट समथिंग। इसका मतलब डी वन अलग है और पूरा डी ए अलग है। नाउ देखो सैलरी के कंपटीशन में तो पूरा डी ए आएगा, पर जब मैं आर एफ ए के लिए B A B C D M लूंगा तब तो खाली डी वन लेना पड़ेगा ना मेरे को, है ना। तो डी वन लिख लो चार सौ इंटू ट्वेल्व और डी लिख लो बारह हज़ार। पूरा डियरनेस अलाउंस कितना है? हज़ार रुपया पर मंथ इंटू बारह, बारह हज़ार। लेकिन उसमें डी वन कितना है? फोर्टी परसेंट है ना। तो हज़ार रुपये का फोर्टी परसेंट कितना होता है? चार सौ रुपया। तो चार सौ रुपया इंटू बारह, चार हज़ार आठ सौ रुपया। तो सैलरी में तो मैं पूरा डियरनेस अलाउंस लूँगा बारह हज़ार, लेकिन जब मैं आर एफ ए के लिए B A B C D M निकालूंगा वहाँ सिर्फ मैं डी वन लूँगा। वो डी वन कितना है सर? चार सौ इंटू बारह, चार हज़ार आठ सौ। सही है कि नहीं है? ये ये जैसे अपने मार्क कर रहे हैं ना, हर सम में ऐसे करते रहना चाहिए कि सम्स के बगल में सॉल्व करते चलो, तब देखना तुमको सम्स में बहुत भयंकर कॉन्फिडेंस आ जाएगा। थर्ड नंबर क्या है सर? Lunch allowance. मैं तुम सबसे जानना चाहता हूँ, क्या लंच अलाउंस में कोई एग्जेम्पशन था? नहीं, लंच अलाउंस में सर कोई एग्जेम्पशन नहीं था, मैंने fully taxable. Sir dearness allowance में भी कोई एग्जेम्पशन नहीं था, अलाउंसेस में बहुत कम अलाउंसेस थे जहां एग्जेम्पशन था। तो lunch allowance is fully taxable. Lunch allowance कितना है सर? दो सौ रुपया पर मंथ, तो इंटू ट्वेल्व करोगे ना, how much? ठीक है कि नहीं है? सही जा रहे हैं अपने। सर नेक्स्ट अलाउंस बताइए, चार नंबर Medical अलाउंस। क्या Medical में भी कोई था? कुछ नहीं था सर एग्जेम्पशन, तो फुल्ली टैक्सेबल। मल्टीप्लाई मारो, पाँच सौ रुपया पर मंथ इंटू बारह, we are okay with this, छः हज़ार। अब सर हम सबका favourite allowance, children education allowance for three children, तो इसके तीन बच्चे हैं, ठीक है। अब इसको अलाउंस कितना मिलता है पढ़ते हैं बगल में, पढ़ो अलाउंस इसका, दो सौ तीस रुपया पर मंथ पर चाइल्ड। अच्छा, तीसरे बच्चे के लिए तो आपको सर कोई एग्जेम्पशन मिलेगा नहीं, तो उसका तो दो सौ तीस रुपया इंटू ट्वेल्व जो आता है सो आता है। पर पहले दो बच्चों के केस में दो सौ तीस दो सौ तीस पर मंथ पर चाइल्ड है, तो उसमें सौ रुपये का एग्जेम्पशन मिल जाएगा ना, सौ रुपया पर मंथ पर चाइल्ड, तो टैक्सेबल कितना होगा? एक सौ तीस रुपया, है ना। You getting my point? तो अगर मुझे इसका टैक्सेबिलिटी निकालना हो, it's quite simple. एक बच्चे का मैं लूँगा, पहले वाले बच्चे का एक सौ तीस रुपया, सौ रुपया एग्जेम्पशन ले लूँगा मैं, सही है। तो दूसरे बच्चे का दो सौ तीस में सौ रुपया गया, कितना बचा? एक सौ तीस रुपया। तीसरे बच्चे में कोई एग्जेम्पशन आपको नहीं मिलेगा। इंटू ट्वेल्व करके बोलो प्लीज।
क्या बोला? क्या डाउट है क्या? हार्ड है मतलब हो गया ना कि डाउट है? तीन बच्चे हैं ना, और तीनों बच्चों के लिए हमको बोला ना, ये देखो don't highlight, don't highlight, दो सौ तीस रुपया पर मंथ पर चाइल्ड। तो पहले बच्चे के लिए दो सौ तीस रुपया जो मिल रहा है उसमें सौ रुपया एग्जेम्पशन, तो एक सौ तीस टैक्सेबल। दूसरे बच्चे के लिए भी एक सौ तीस टैक्सेबल, तीसरे बच्चे के लिए कोई एग्जेम्पशन नहीं है, दो सौ तीस फुल। तो पूरा जोड़ जाड़ के कितना, एक सौ तीस प्लस एक सौ तीस प्लस दो सौ तीस, जो भी आएगा चार सौ नब्बे, हाँ, into twelve into twelve, how much, five eight eight zero is taxable. कोई डाउट है किसी को भी यहाँ पे? क्लियर है ना, एकदम ईजी, ठीक है। एक बात बता देता हूँ, कल मेरे से कोई डाउट पूछा था तुम लोग में से, तो मैं डिस्कस कर देता हूँ। पूरे सैलरी चैप्टर में, पूरे सैलरी हेड में जब मैं पढ़ाऊंगा अभी इतना, केवल एक जगह ट्विंस का चक्कर आएगा, ट्विन बच्चों का, बाकी कहीं पे भी ट्विन बच्चे से मतलब नहीं है, ठीक है, कोई मतलब नहीं है। जैसे मान लो एम्प्लॉय के पहले एक सिंगल बच्चा पैदा हुआ वन, फिर अगली बार जब वो बच्चे पैदा हुआ सेकंड टाइम पे तो दो बच्चे पैदा हो गए ट्विंस, तो टोटल कितने बच्चे, तीन। तो अब बच्चे तीन पैदा हो गए, पर आपको एग्जेम्पशन दो ही का मिलेगा, मतलब फर्स्ट वाले बच्चे का ले सक ले लो अगर लेना है तो, और ट्विंस में से किसी एक का ले लो, ठीक है। ये ट्विन से कोई फर्क यहाँ पे पड़ता नहीं है, ट्विन से केवल पूरे चैप्टर में एक जगह ही खाली फर्क पड़ता है जहाँ सरकार ने रियायत दे दी कि अगर मान लीजिए कि ऐसे तो हम दो ही बच्चे बोल रहे हैं, लेकिन फर्स्ट बच्चा सिंगल हुआ था और सेकंड टाइम पे आपके डबल बच्चे पैदा हो गए, ट्विन हो गए, तो उस केस में आपकी तो गलती है नहीं, तो आपको तीनों का मिल जाएगा एग्जेम्पशन। पर वो खाली एक ही जगह है पूरे के पूरे सैलरी में, बाकी सब जगह वो ज्ञान अप्लाई नहीं होता। Are we okay with this? वो आएगा जब मैं पढ़ाऊंगा वहां पे, वो फ्यूचर में एक ही जगह पे आएगा, और बाकी जगह आपको ट्विन ट्रिपलेट कोई मतलब नहीं है, दो ही का मिलेगा आपको, जितने पैदा करने कर लो। यहां तक क्लियर है? अभी तक तो सर मेरे सामने सिर्फ बेसिक और अलाउंसेस आया था, क्या यहाँ पे परक्विजिट है क्या कहीं पे भी? नहीं। देखो होता क्या है, मैं तुमको एक चीज़ बताता हूँ, तुम लोग को ना अभी शुरू की क्लासेस है, मैं तुमको पूरा अप्रोच वगैरह सम्स का समझाते जाऊंगा। एक स्टूडेंट जब सम्स को पढ़ता है ना, तो जब वो लाइन बाय लाइन एक एक आइटम को करता है, तो थोड़ी देर बाद क्या होता है, उसका माइंड का जो लेवल है वो डाउन होता है और वो होल पिक्चर देख नहीं पाता। जैसे तुम लाइन बाय लाइन तो कर रहे हो, पर तुम बीच बीच में पूरी पिक्चर देखना बंद कर देते हो। पूरी पिक्चर तो सर ये है कि अभी तक जितना भी डेटा इन्होंने हमें दिया है उसमें सिर्फ बेसिक थे और चार प्रकार के अलाउंसेस थे। परक्विजिट एक भी आया क्या? नहीं। पांच आइटम में पहला बेसिक और बाकी चार अलाउंस थे। चार अलाउंस कौन कौन से थे? डियरनेस, लंच, Medical, बच्चा अलाउंस ही था। तो एक अपने अंदर एबिलिटी बनाओ कि जब तुम सम्स पढ़ो तो सम्स के अंदर डूब जाओ, सम्स की कहानी को इमेजिन करो, देखो कि जिसने भी ये सम सेट किया होगा उसकी मेंटालिटी क्या थी, उसके दिमाग में क्या चल रहा था, what is the complete picture. Somebody has created this sum and that person must have thought about something कि इस सम्स के द्वारा मैं स्टूडेंट का ये ये ज्ञान चेक करूंगा, करेक्ट है। तो उस इंसान का मकसद ये तो था ही पक्का कि वो अलाउंसेस में तुम्हारा ज्ञान चेक करे, तभी तो काफी सारे अलाउंसेस डाले। अब कौन आ रहा है पिक्चर में नीचे? परक्विजिट। कौन सा परक्विजिट? घर। He is provided with a rent free accommodation in Kolkata. तो कोलकाता बोलने का मतलब वही है, आबादी पच्चीस लाख के ऊपर, आप पंद्रह परसेंट सैलरी ले लेना और क्या है ना। अरे नहीं भी बोलते तो मैं पंद्रह ही तो लेता, और क्या कर लेता, इतनी कोई हाई फाई बात तो है नहीं। नेक्स्ट, अच्छा आपको घर दिया, घर के साथ इन्होंने फर्नीचर वगैरह भी दिया है, तो ये दो पॉइंट्स जो है ना ये फर्नीचर को लेकर है। फर्नीचर वाला परक्विजिट हमेशा आसान होता है स्टूडेंट के लिए, because खरीदे हुए का टेन परसेंट, भाड़े का भाड़ा, सिंपल। तो उसमें अभी मेरे को बातचीत करना नहीं है। हमसे बोला कि सॉल्व करो वगैरह वगैरह वगैरह। Compute the value of the rent free accommodation has been taken on rent by the company at five thousand rupees per month. मतलब कंपनी ने खुद ये घर रेंट पर ले रखा है, तो यानी हमको दो चीज निकालना पड़ेगा, पंद्रह percent of salary and the rent paid by the company. Rent paid by the company is how much sir? Annual चल रहा है ना, एनुअल। तो rent paid by the company कितना है? साठ हज़ार, और पंद्रह परसेंट तो तुम निकालोगे, अब दोनों में से जो लोअर है वही लोगे। सर पंद्रह परसेंट सैलरी निकालने के लिए I want what? B A B C D M. You take calculator, खाली कैलकुलेटर चाहिए मेरे को हाथ में। ओके सर, ध्यान से सुनना सबको मेरी बात को, जब मैं बोलूँ प्लीज वैसे ही काम करना। B A B C D M में बी बेसिक आएगा, टाइप करो one lakh forty four thousand, type कर लिया, प्लस वेट अलाउंसेस का टैक्सेबल पोर्शन आएगा, अभी मत टाइप करो, प्लस बोनस आएगा, नहीं है सर सम में बोनस, कमीशन आएगा, नहीं है सर सम में, डीएनएस अलाउंस का डी वन आएगा, डी वन खाली डी वन लोगे, डी वन कितना है चार हजार आठ सौ प्लस चार हजार आठ सौ, डी वन कितना है चार हजार आठ सौ, जोड़ दो, ठीक है, बारह हजार मत जोड़ना, चार हजार आठ सौ। एनी अदर मॉनेटरी पेमेंट नहीं है सर, बाकी सब अलाउंसेस ही है, तो अलाउंसेस का टैक्सेबल पोर्शन वो कितना है सर, जोड़ो twenty four hundred plus six thousand plus five double eight zero How much? One lakh sixty three thousand zero eight zero. किसी को भी दिक्कत है? फिर से बोल देता हूँ मैं, सुनो इधर, बी ए सब लिखा पढ़ी भी दिखाएंगे, पर एक बार पहले क्या बोलते हैं ना, अपना मेंटल मैथ्स होना जरूरी है। अपने को क्या चाहिए? B A B C D M. देखो ये बोलने की बात होती है, B A B C D M, her sums में सारा सामान आपको मिलेगा नहीं, ये तुम सीख लो मेरे से। फॉर्मूला सैलरी की हर जगह अलग अलग है, B D one C B D one C, maximum sum में सी होता ही नहीं है, तो अल्टीमेटली क्या होता है बी डी वन। कई सम्स ऐसे हैं जहाँ डी एन एस भी नहीं होता है, तो वहां पे क्या हो जाता है बी। तो फॉर्मूला में छह चीजें डाली हुई है पर छह का उपयोग नहीं है। B A B C D M में बी सी है नहीं, बोनस कमीशन है नहीं, तो बी ए डी एम हो गया। एम मॉनेटरी पेमेंट, और कोई मॉनेटरी है नहीं तो वो एम भी गया, तो क्या बचा B A D bad, B A D bad. B से बेसिक, बेसिक कितना है one lakh forty four thousand. A से अलाउंसेस का टैक्सेबल पोर्शन, अलाउंसेस में डी एन एस को छोड़ के ये तीन अलाउंस हैं जोड़ देंगे, और डी से केवल डी वन लेना है, डी वन कितना आएगा चार हज़ार आठ सौ, जोड़ दिया, निकल के आ गया मेरा one lakh sixty three zero eight zero. Note one. जैसे मैंने यहाँ पूरा सजा के लिख के दिया B A B C D M, इतना सजाने की ज़रूरत नहीं है। एग्जाम में ये पहला समस्या इसे समझा दिया, एग्जाम में जो जो काम कीजिए जोड़ो और निकाल लो, इतना दिखाने की ज़रूरत नहीं है, टाइम नहीं रहता boss, you have to also understand. तीन घंटे का पेपर है, छः घंटे का पेपर नहीं है। ओके, अब सर हमको सैलरी का B A B C D M तो मिल गया, हम पंद्रह परसेंट निकाल सकते हैं क्या? हाँ, टाइप करो one sixty three zero eight zero into पंद्रह परसेंट, चौबीस हज़ार चार सौ बासठ। अच्छा ये घर कंपनी ने रेंट पर ले रखा है ना, पाँच हज़ार पर मंथ, कितना हो गया साठ हज़ार। लेकिन माया देखो फॉर्मूला की, फॉर्मूला बोलता है दोनों में से क्या लेना है लोअर, तो आपका लोअर क्या आ रहा है? जस्ट थिंक, जिस घर का मार्केट वैल्यू साठ हज़ार है, जिस घर का रेंट का मार्केट वैल्यू साठ हज़ार है, Income Tax वाले बोल रहे हैं नहीं नहीं खाली चौबीस हज़ार है, तो आपको फायदा हुआ कि नहीं हुआ? खुद सम्स बोल रहा है कि कंपनी ने पांच हजार के रेंट पे लिया है, पर तुम्हारे लिए तो साठ हजार नहीं आ रहा, तुम्हारे लिए तो आंसर क्या आ रहा है चौबीस हजार। तो तुमको फायदा हुआ कि नहीं छत्तीस हजार रुपये का? छत्तीस हजार रुपये का तुम्हारा इनकम कम दिखेगा, Tax कम लगेगा, अच्छी बात है ना। अच्छा अब हम लोग बात करेंगे फर्नीचर की, ठीक है। Furniture is always easy.
ये देखो ज़रा सबको, the cost of the furniture provided is एक लाख। तो आपको जो घर में फर्नीचर दिया वो एक लाख का, तो एक लाख का दस परसेंट दस हज़ार आगे। और आपको दो एसी भी मिले हैं जो कंपनी ने भाड़े पे लिया है, तो मेरे को एसी का भाड़ा बताओ। एसी का भाड़ा है each A C two thousand rupees per annum. एक एसी का भाड़ा कितना है? टू थाउजेंड पर एनम। तो दो एसी का कितना? चार हज़ार रुपया। तो चार हज़ार रुपया तो एसी का हो गया, और फर्नीचर का एक लाख कॉस्ट है इंटू टेन परसेंट दस हज़ार, तो दस हज़ार प्लस चार हज़ार चौदह हज़ार। मैथ्स कर पा रहे हो ना इतना एकदम फटाफट ओरल, इतना तो आना चाहिए है ना। चलो जोड़ो, दस हज़ार प्लस चार हज़ार चौदह हज़ार, जोड़ो यार चौदह, अड़तीस चार सौ बासठ। अच्छा, क्या क्वेश्चन में हमें बताया है क्या कि कार्तिक से कुछ ले रहे हैं हम लोग? नहीं, तो डैश अड़तीस चार सौ बासठ आ गया, ठीक है, अड़तीस चार सौ बासठ, ठीक है। मैं तुमको बताता हूँ, ये सब ये शुरू में मेरे साथ हुआ था। हम सब की स्कूलिंग ऑलमोस्ट एक जैसी हुई है। मैं अज्यूम कर रहा हूँ कि हम सब इंग्लिश मीडियम से, वो जो होता है ना, मैं तो वो वो जो चर्च वाले जाते सारे स्कूल ही होते हैं क्या क्रिश्चियन, मेरा पूरा स्कूलिंग ही टेन ट्वेल्व सब क्रिश्चियन स्कूल से हुआ है। तो हम सबको इंग्लिश वाले नंबर्स बोलने में कंफर्टेबल लगते हैं। मतलब अगर कोई मेरे सामने आके बोल दे अड़तीस चार सौ बासठ, मैं एक बार हिल जाऊंगा, पर thirty eight four sixty two बोलेगा मैं इमेजिन कर लूंगा, ठीक है। What that, and that is not limited to mathematics, that is limited pretty much to everything that I study. जब अपने पढ़ाई करते हैं तो we are more comfortable with English rather than pure Hindi. फिर क्या हुआ, जब मैंने पढ़ाना स्टार्ट किया ना, I started teaching, तो जब शुरू में मैं पढ़ा रहा था तो मेरा पूरा टीचिंग इंग्लिश में होता था, मतलब it was like eighty percent English, twenty percent Hindi. But then that created a problem because students को फील करने में दिक्कत हो रही थी। वो इंग्लिश सुन रहा था, इंग्लिश जानता भी है, पर एक होता है ना इंग्लिश में लिखी हुई बात इंग्लिश में बोल दी तो वो तो लिखा हुआ ही दिख रहा है, समझ में क्या आ रहा है, वो तो समझ में आ रहा है। तो तब फिर मैंने हिंदी कंटेंट बढ़ाया, मतलब मेरा बोलना फिर हो गया लाइक एटी ट्वेंटी रिवर्स, ठीक है, it was like that. तो जब मैं पढ़ाना चालू किया और पढ़ाते पढ़ाने का, देखो टीचर से एक स्टूडेंट सक नहीं सकता, because तुम सिर्फ पढ़ रहे हो और टीचर जो होता है वो पढ़ के बार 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 पढ़ा रहा है, तो उसका जो प्रैक्टिस लेवल है उससे तुम फाइट जल्दी से नहीं कर पाओगे। जब मैं बहुत ज़्यादा पढ़ाने लग गया ना, बहुत ज़्यादा पढ़ाना मेरा चालू हो गया, तो I became so comfortable with Hindi numbers अचानक से। मतलब फिर मेरे को जो भी ज्ञान लिखा हुआ वो इंग्लिश में दिख ही नहीं रहा है, फिर वो मेरे को मातृभाषा में दिख रहा है।
मतलब तुम आज अगर पढ़ते हो ना चिल्ड्रन Education अलाउंस, तो तुमको जैसे इंग्लिश में इमोशन आ रहा है अभी शुरू शुरू में, मेरा वो इमोशन हिंदी में हो गया है, मतलब I can feel it कि हाँ ये क्या बोलना चाह रहा है। होता ना पढ़ते हम फील कर रहे हैं कि क्या बोल रहा है, तो वो हो जाएगा धीरे धीरे। तो then you will also start speaking Hindi numbers एकदम, तुमको वो thirty eight four sixty two नजर नहीं आएगा, तुम भी चालू हो जाओगे। तो वो धीरे धीरे जब नॉलेज एकदम अंदर चली जाएगी ना, तो वो मदर टंग में निकलने लगेगी, ठीक है। हम लोग जो नॉर्थ में हमको उतना फील नहीं होता because English Hindi दो ही मेन भाषा चलती है, लेकिन तुम नीचे की तरफ जब जाते हो ना साउथ में, साउथ में जितने स्टूडेंट्स होते हैं जो CA वगैरह की पढ़ाई करते हैं, वो तमिल में बोलना चालू कर देते हैं, ठीक है। जैसे मैं तो हिंदी में तो बोल रहा हूँ हिंदी, पर we don't feel Hindi because Hindi तो बचपन से वो दूसरा कोई बोलेगा तब फील होगा ना दूसरी भाषा। तो जो साउथ में होते हैं वो लोग सीधा अपनी भाषा में मदर टंग में चालू कर देते हैं हिंदी में सब नंबर बोलना, मतलब हिंदी नहीं, मतलब उनका जो तमिल में होता होगा मेरे को नहीं बोलना आता उतना, तो वो लोग वैसे चालू हो जाते हैं। तो जब तुम्हारे अंदर वो लेवल आ जाएगा ना कि तुम मदर टंग में लैंग्वेज में बोल सको, तब देखना तो वो एकदम लॉन्ग टाइम याद रहेगा, एकदम लॉन्ग टाइम। तुम किसी प्रैक्टिसिंग CA से मिलना कभी, ठीक है, प्रैक्टिसिंग CA लोग की आधी बात तुमको समझ में नहीं आएगी, तुम जानते हो वो क्या बोल रहे हैं, पर तुम वो लोग जिस तरीके से बोल रहे हैं वो तुमको समझ में नहीं आएगा, because they will not be speaking this bookish English to you. वो तुमसे एकदम प्रैक्टिकल ठेठ हिंदी में बोले बोलना चालू कर देगा सारा सारा Income Tax का प्रोविजन, और तुम बोलोगे आदमी क्या बोल रहा है, मेरे तो सर के ऊपर से बाउंसर हो रहा है, ठीक है। तो वो वही होता है कि वो काम करते करते नॉलेज उनके अंदर चला गया, तो वो उनके मदर टंग में निकल रहा है। जब वो हो जाता है तो एकदम लॉन्ग टाइम तक याद रहता है, फिर वो भूलने का डर खत्म। तो अभी तुमने निकाल लिया पूरे घर का और उसके फर्नीचर का परक्विजिट वैल्यू कितना आया, thirty eight four sixty two. यार बाकी सारी चीजें तो मैंने यहाँ जोड़ी ली थी, खाली एक ही तो बचा है, जोड़ दो। अब टोटल करके बताना एक बार, दो लाख किसका मालूम है, ठीक है। हेलो, क्या ये Final आंसर है? नहीं, क्यों नहीं है बोलो? Very good very good, I did not expect that, सही बोला। अभी सर जब आप सारा सैलरी जोड़ लेते हो तो आपको डिडक्शन मिलता है कि नहीं? तीन डिडक्शन होते हैं, एक स्टैंडर्ड डिडक्शन पचास हज़ार, यही काम आता है सबसे ज़्यादा, बाकी पी Tax तो सब में है नहीं, एंटरटेनमेंट अलाउंस और गवर्नमेंट एम्प्लॉय वाली बात है नहीं, पर पचास हज़ार का तो मिलेगा ना मुनाफा, माइनस पचास हज़ार। बोलो सर हो गया सॉल्व? लिखना पड़ा कॉपी पेन।
नौबत आया क्या नीचे लिखने का, बनाने का, कॉपी का? कहीं नहीं, यहीं पे हो गया कि नहीं हो गया? ये एबिलिटी तुमको अपने अंदर लाना है, फिर तुम्हारे जो नंबर आएंगे प्रैक्टिकल में बता रहा हूँ अस्सी नाइन्टी टाइप आने लग जाएंगे। और अस्सी नाइन्टी टाइप नंबर जब प्रैक्टिकल में आता है ना तो फेल होना मुश्किल हो जाता है, क्योंकि कितना भी कम नंबर मैं थ्योरी में लाऊंगा, यहाँ से तो मैं मेकअप कर ही लूँगा ना। तो ये एबिलिटी ज़रूरी है। रैंकर लोग में यही एक होता है कि वो नंबर्स वगैरह ना जल्दी से फटाफट करके वहीं पे कर लेंगे, तो उनका जो प्रैक्टिकल मार्क्स होता है बहुत हाई की तरफ चला जाता है, बहुत हाई। थ्योरी में उनके मार्क्स तुम्हारे जितने रहेंगे। मैं अगर अपने थ्योरी के मार्क्स बताऊंगा तुमको जो मेरे आए थे, it was sixty touching, मतलब सिक्सटी से थोड़ा नीचे होगा या एक ऊपर होगा, ऐसा ही कुछ होगा। वैसा नंबर हिंदुस्तान में हर स्टूडेंट का था थ्योरी में, पर प्रैक्टिकल में मेरे नंबर एकदम ऊपर चले गए थे। It was in eighties, seventy, eighty, ninety वैसे, तो फिर तो रैंक में चला गया ना। तो ये ये काबिलियत तो तुम अपने अंदर बना ही सकते हो, इसमें क्या बड़ा बात है। चलो आप इसको नीचे उतार दें। बेसिक सैलरी कैलकुलेटर सही है सबों को ऊपर करें। अब घर का जोड़ो भाई, thirty eight four sixty two total तुम लोग निकाले थे ना, दो लाख आठ, दो लाख आठ seven forty two less standard deduction पचास हज़ार, one fifty eight seven forty two. तो अभी एक हम लोगों ने प्रॉपर सैलरी का सम किया, ठीक है। ये तो बहुत ही आसान सम था, बड़े सम्स में और बहुत कुछ आ जाता है, ठीक है। डन। आरएफए का दो बड़ा बड़ा सम्स हम लोगों ने कर लिया। Now RFA के कुछ स्पेशल केसेस है जो मैं तुम्हारे साथ डिस्कस करूंगा। Page twenty four.
ठीक है, क्या हेडिंग है सर, पढ़ते हैं। Special cases, special cases of R F A. सुनते जाना, एकदम इजी, कोई लोड नहीं होगा। एक व्यक्ति है, मैं कहानी की तरह बता रहा हूं तो याद रहेगा। एक व्यक्ति है जो दिल्ली में रहता है, अपने बीवी बच्चों के साथ, परिवार के साथ दिल्ली में रहता है। वो बहुत अच्छे पोजीशन में कंपनी के अंदर जॉब करता है। कंपनी ने उसको दिल्ली में घर दे रखा है रहने के लिए, तो उसी दिल्ली वाले घर में वो अपने बीवी बच्चों के साथ रह रहा है। उसका परक्विजिट वैल्यू तुम निकालोगे पंद्रह percent of salary, okay fine. अब देखो क्या हुआ कि कंपनी ने मुंबई में अपना एक ब्रांच खोला है और उसको बोला है कि देखिए मुंबई में ब्रांच खोला है, आप शिफ्ट हो जाओ। कहानी सुनना, बहुत अलग अलग तरह की कहानी है। तो वो व्यक्ति बोलता है कि देखिए मेरे लिए मुंबई में शिफ्ट होना पॉसिबल नहीं है, because आज मेरा पूरा परिवार दिल्ली में है, मेरे बीवी, मेरे जो बच्चे हैं वो भी दिल्ली में ही स्कूल वगैरह में पढ़ रहे हैं, मेरी वाइफ का जॉब भी, वाइफ का भी तो जॉब होगा, वाइफ का भी जॉब है, वाइफ भी दिल्ली में ही काम कर रही है, तो मेरे लिए मुंबई रीलोकेट होना पॉसिबल नहीं है। मैं ये कर सकता हूँ कि साल में दो महीने, चार महीने, छः महीने जब आप बोलोगे मैं मुंबई चला जाऊंगा, वहां पे अकेला काम करके वापस आ जाऊंगा, that I can do. Company बोली ओके। तो अब वो दिल्ली में जो घर उसको मिला हुआ है उसमें वो उसका परिवार तो रह ही रहा है, संग संग कंपनी ने उसको मुंबई में भी एक फ्लैट दे दिया। ठीक है, <laughs> वो होता है इधर क्या बोला था, संग संग कंपनी ने उसको मुंबई में भी एक फ्लैट दे दिया, क्योंकि वो अब आएगा मुंबई में तो थोड़ा ना वो थाने में रेलवे स्टेशन पे लेटेगा, एक तो फ्लैट चाहिए ना। तो कंपनी ने उसको मुंबई में भी एक फ्लैट दे दिया रहने के लिए, और फ्लैट में वही रहता है और कोई नहीं। तो उसका काम ऐसा चलता है, आधा टाइम दिल्ली आधा टाइम मुंबई, ऐसे, ठीक है। दिल्ली वाले घर में भी उसका परिवार रह ही रहा है और वो जब जाता है वो तो रहता ही है, और मुंबई वाले फ्लैट में भी वो रह रहा है। तो सर उसके पास तो दो दो घर हो गए ना, दो दो Rent Free Accommodation हो गए। इस केस में सरकार ने थोड़ा सा हार्ड डिसीजन लिया, बोला कि तुमको दोनों घर का परक्विजिट वैल्यू देना पड़ेगा। ये तो गलत बात हो गया ना, मैं तो बोल रहा हूँ ये गलत है, मैं तो बोल रहा हूँ ये गलत है, पर ये लोग बोले हाँ दो दो घर का देना पड़ेगा परक्विजिट वैल्यू। ठीक है, इसका कोई उपाय है क्या बचाने का? हाँ बचाने का उपाय तो है, वो मैं बता दूंगा, ठीक है, लेकिन एग्जाम में वो उपाय नहीं लिख सकते, एग्जाम में तो वही लिखना है जो यहाँ दिया है, ठीक है। तो अब इसमें सीन क्या है, इन्होंने बोला for first ninety days, for first ninety days दोनों घर में से दोनों का आप अलग अलग परक्विजिट वैल्यू निकालो। सपोज दिल्ली वाले घर का आया पीवी वन और मुंबई वाले घर का आया पीवी टू, ठीक है, तो दोनों में से जो भी लोअर है वो आप ले लो फॉर नाइन्टी डेज, लेकिन नब्बे दिन के बाद बैलेंस जितना भी है उसमें दोनों लोग हैं, मतलब P V one plus P V two. Are you clear on this? ये पढ़ो जरा।
For first ninety days P V with the R F A with the lower perquisite value is taken. तो P V one P V two में जो भी छोटा आएगा वो ले लेंगे, और नब्बे दिन के बाद जितना भी है बैलेंस नौ महीना वो दोनों लेना पड़ेगा, R F A one plus R F A two. Are you clear on this? Company आपको दो दो जगह पोस्ट कर रखा है तो, और दो दो जगह घर मिला हुआ है और दोनों ही यूज़ कर रहे हो, एक में खुद जाते रहते हो और एक में परिवार भी रहता है, तो दो दो घर मिला हुआ है, दो दो परक्विजिट हो गया ना। Are we clear? है तो गलत बात, पर यही कानून है हमारे देश का। अब मैं तुमको बताता हूँ इसका एक बहुत सिंपल उपाय है, बहुत सिंपल उपाय। पूरे सैलरी चैप्टर के अंदर एक कहावत चलता है कि अगर ऑफिशियल पर्पस के लिए आपको कुछ मिल रहा है जिसमें आपका पर्सनल स्वार्थ नहीं है, तो फिर उसकी वैल्यू होती है जीरो। फिर उसकी परक्विजिट वैल्यू क्या होती है? Zero. Are you getting my point? अगर आपको कोई भी चीज ऑफिशियल पर्पस के लिए मिल रहा है, पर्सनल पर्पस के लिए नहीं मिल रहा है, तो उसकी उसकी परक्विजिट वैल्यू क्या होती है? जीरो। अब मान लो अगर कंपनी ये काम करे, कंपनी क्या करता है कि मुंबई में एक फ्लैट खरीद लेता है। कंपनी क्या करता है, मुंबई में एक घर खरीद लेता है, एक बिल्डिंग खरीद लेता है जिसमें बहुत सारे फ्लैट्स हैं, और उसको कंपनी घोषित कर देता है एज गेस्ट हाउस। क्या बोला? Guest house. और बोलता है कि कोई भी एम्प्लॉय मेरा जो दिल्ली विल्ली या कहीं और लोकेशन से यहाँ आएगा टेम्पररी, तो वो गेस्ट हाउस में रह सकता है। तो चाबी उसको नहीं देगा, मतलब जब वो आएगा तब चाबी उसकी, जब वो नहीं आएगा तो चाबी उसकी नहीं। तो अगर इस ये वाले केस में क्या होता है, हम लोग बोलेंगे that company provides the guest house for official tour purpose, कि वो जब अपने उसकी जगह ऑफ पोस्टिंग तो दिल्ली है, पर वो जब टेम्पररी यहाँ टूर पे आ रहा है मुंबई में, तब उसको वो चाबी मिल रही है गेस्ट हाउस की, तब ये फिर ऑफिशियल पर्पस माना जाता है, फिर ये पर्सनल पर्पस माना ही नहीं जाएगा और इसकी वैल्यू कितनी होगी? जीरो। और रियल वर्ल्ड में यही होता है, क्योंकि रियल वर्ल्ड में कोई गधा नहीं है जो थर्टी परसेंट ऑफ सैलरी देगा। पंद्रह परसेंट सैलरी प्लस पंद्रह परसेंट सैलरी सर डबल हो गया तीस परसेंट, थोड़ा ना देंगे यार, मजाक चल रहा है क्या? Are you getting my point? ठीक है। तो रियल वर्ल्ड में क्या होता है, कंपनी वो जो पूरा घर होता है ना उसकी चाबी उससे ले लेता है कि भाई आप जब जाओगे तब आप यूज करना, बाकी टाइम हम किसी और को दे देंगे। अरे कोई दूसरा एम्प्लॉय का पोस्टिंग हुआ तो वो वहां चला जाएगा, यूज कर लेगा। तो ऐसे केस में फिर वो आपको दिया हुआ आर एफ ए माना ही नहीं जाएगा। It will become a guest house for official tour purpose. और परक्विजिट वैल्यू कितनी है? जीरो। उपाय समझ में आ रहा है? तो यार उपाय हर चीज का है, जहां ये लोग हमें परेशान करेंगे उसका उपाय है। मैं तुमको बता देता हूं, Income Tax में You be honest, you pay your income tax, but when these people are doing रास्कलगिरी, तब वहां पे कोई तो उपाय करना पड़ेगा ना। तो हर चीज का उपाय भी है, तो उपाय समझ गए ना। अब ये उपाय तुमको एग्जाम में बता के नहीं आना कि क्वेश्चन में वो लोग दिए कि दो घर मिला हुआ है तो तुम क्वेश्चन का डेटा मत बदल देना कि ये गधा है इसको हम समझाते हैं ऐसे करना चाहिए, ऐसा नहीं। तुम सॉल्व करो सम्स, और तुम जानते हो कि प्रैक्टिकल वर्ल्ड में जब जाओगे तो क्या करना है वो तुम सीख गए। तो प्रैक्टिकल वर्ल्ड में जब जाओगे और तुमको एडवाइस देना है किसी को Tax का, तो तुम देना कि आप उसको घर पूरा चाबी मत पकड़ा दीजिए, आप गेस्ट हाउस घोषित कर दीजिए और खाली जब वो आएगा रुकेगा तब चाबी मिलेगा, तो फिर वो ऑफिशियल टूर माना जाएगा, उसका वैल्यू कितना होगा, zero. Are we clear on this? Next, अच्छा होटल इंडस्ट्री जो होता है ना उसमें वर्किंग आवर्स अनलिमिटेड होते हैं, ये बात जानते हो ना, ट्वेंटी फोर सेवन। अरे होटल तो ट्वेंटी फोर सेवन खुला रहता है ना भाई, है ना। जैसे नॉर्मल धंधे में वर्क में वर्क आवर्स क्या होता है, मॉर्निंग टिल नाइट, लेकिन होटल तो मतलब morning till night till morning हमेशा चलता रहता है। यात्री लोग तो रात को भी आते हैं, रुकते हैं होटल में, होता है कि नहीं होता है। तो होटल वाला बिजनेस ऐसा है जो ट्वेंटी फोर सेवन है। तो होटल के अंदर जो कुछ टॉप लेवल के एम्प्लॉयज हैं उनको तो वहीं पे रहना पड़ेगा हर वक्त, ठीक है। तो होटल वालों ने क्या किया, होटल के अंदर चार सौ कमरे हैं, उन उस होटल के अंदर पांच इंपॉर्टेंट लेवल के एम्प्लॉय है, उनको चार सौ में से पांच कमरे रहने के लिए ही दे दिए, जाओ अपने परिवार के साथ रह लो, यहीं पे रह लो सुबह शाम रात दिन, ठीक है, ताकि तुम होटल मैनेज कर सको। तो अब आपको रहने के लिए तो होटल जैसा घर मिला है, ये तो अच्छी बात है ना। Hotels are totally furnished, yes और नो? तो यहां पर हम पंद्रह परसेंट नहीं चौबीस परसेंट लेंगे। कितना लेंगे? चौबीस परसेंट। क्यों सर? वो फर्नीचर वगैरह का भी सब जोड़ दिया इसमें, यहाँ अलग से तो निकलेगा नहीं भाई। होटल के कमरे में जब तुम जाते हो तो अपने साथ टीवी लेके जाते हो क्या? होटल मतलब क्या है कि मतलब आपको ए टू जेड वो मिलेगा, फैसिलिटी वगैरह सब मिलेगा, तो फर्निश्ड है पूरा। तो फर्निशिंग का जो वो अपने बोलते हैं ना टेन परसेंट ऑफ कॉस्ट और हायर चार्जेस, वो आपको अलग से नहीं निकाला, वो जोड़ा हुआ है उसी में। तो अगर होटल के एम्प्लॉय उसी में रह रहा है तो उसके लिए आर एफ ए कितना होगा, चौबीस परसेंट ऑफ सैलरी और the room rent. Room rent मतलब वो रूम का जो नॉर्मल रेंट होता है जो वो लोग कस्टमर से लेते हैं वो वाला rent, which ever is higher की लोअर। सर यहाँ लोअर का टोन है because आपको फायदा है लोअर से। क्लियर है ना? ठीक है, ये ठीक है। डब्बे में जो लिखा है वो अभी मत पढ़ना, वो मैं बाद में बताऊंगा। तीन नंबर देखो सर, देखो सर, देखो कमाल।
कमाल देख रहे हो, ऑफिशियल टूर बोल दिया मतलब जीरो, नील। अरे ये तो होगा ही तुम्हारे साथ यार, ये सबके साथ होता है। आज एक बात मैं बताता हूँ, मेरा प्रोफाइल क्या था, I was in audit, ठीक है। आज मैं भले ही वो एग्जाम्पल दे रहा हूँ बट फ्रैंकली बता रहा हूँ, जैसे जब तुम बैचलर रहते हो ना तब तुम्हारे में फ्रीडम बहुत ज़्यादा है। फ्रीडम मतलब क्या होता है, तुम माँ बाप से अलग रह सकते हो, तुम्हारी फैमिली कुछ है नहीं अटैचमेंट, तुम कहीं भी रह सकते हो, एक हॉस्टल, पीजी, होटल, कैसे भी कहीं भी एडजस्ट कर सकते हो। और कंपनी तुमको अगर अपने पास नहीं रखे और भ्रमण कराती रहे, मतलब यहाँ जाओ वहाँ जाओ वहाँ जाओ, हाँ चलेगा, because you are अकेला ठोकला, you don't have the baggage of your babies और your wife, तो तुम ट्रैवल करते हो। कुछ इंडस्ट्री ऐसी होती है जिनमें बहुत ट्रैवल करना पड़ता है, तुम एक शहर में रह के काम कर ही नहीं सकते। I was into that only, audit. और मैं कभी भी स्टूडेंट लोग को एडवाइस नहीं करता कि वो लोग आर्टिकलशिप आर्टिकलशिप में ऑडिट करना पड़ता है वो अलग बात है, लेकिन जब डिग्री मिल जाए, CA बन जाओ, तो मैं कभी भी नहीं बोलूंगा कि you go for audit work, कभी नहीं। Because क्या होता है, बहुत प्रॉब्लम है। जैसे I was in stat audit K P M G में, बारह महीने में से केपीएमजी में मुश्किल से दो महीने था, बाकी दस महीने कहाँ था, इधर उधर उधर, क्लाइंट के यहाँ पोस्टिंग कर देते। अब क्लाइंट सपोज मतलब बहुत दूर है, सौ किलोमीटर दूर है, तो तो हमको वहीं जाके रहना पड़ेगा। तो सपोज एक एक क्लाइंट है जिसके एक महीने का काम है, तो I am not working from the city, I have to go to the client's place, जो कि कोई गांव टाइप का इलाका होगा जहां उन्होंने फैक्ट्री बना रखी है, वहीं पे एक महीना रहना पड़ेगा। Are you getting my point? इस तरह का होता है ये ऑडिट में, इस तरह का प्रोफाइल है कि आपको इधर उधर इधर जाना पड़ता है। तो इसीलिए जब तुम क्वालिफाई करके बन जाते हो तो ऑडिट प्रोफाइल अच्छा नहीं होता, because end of the day कभी ना कभी तो you will settle down, no, so you don't want to travel that much and work. And travel में ना बहुत टाइम वेस्ट होता है, बहुत टाइम वेस्ट होता है। मुझे चेन्नई से ना एक इलाका है जो साठ सत्तर किलोमीटर दूर है, पुन्नमली एरिया है, मतलब लंबा नाम है उसका, श्री पेरम्बदूर इरंगट्टू कोटई। मतलब क्या होता था, क्लाइंट वहां पर है, डेली सुबह उठो पांच बजे, साठ किलोमीटर जाओ, ठीक है, उबर ओला वो जो होता है ना कैब, फिर रात को वहां से निकलो, फिर आओ। सुबह तो किसी तरह चले गए, दो घंटे में पहुंच गए, तुम समझ रहे हो। रात को जब आएंगे तो दो घंटा लगेगा कि चार घंटा लगेगा, पूरा ट्रैफिक खुला है, ऑफिस आवर्स हो जाता है ना वो, तो ऐसा कुत्ता जैसा हालत हो जाता है जिंदगी का, मन करता है छोड़ दें जीवन, ठीक है, ऊपर ही चले जाएं, क्योंकि तुम डेली मतलब पाँच छः घंटा रास्ते में बिताओगे ना। और मेरे को गाड़ी का ट्रैवल एकदम पसंद नहीं है, एकदम पसंद नहीं है। मैं गाड़ी केवल शॉर्ट डिस्टेंस के लिए यूज़ कर सकता हूँ, पंद्रह मिनट आधी घंटा, that's all. I can not travel like eight eight hours in गाड़ी, उल्टी हो जाता, उल्टी का मेरे को वो समझ रहे हो वैसा है। तो ये सब प्रोफाइल्स ऐसे होते हैं। अब तुम सोचो, तुम सपोज काम कर रहे हो ऐसी किसी जॉब में, तुमको वो लोग बोले यहाँ जाओ वहाँ जाओ वहाँ जाओ, तो जब वहाँ जाओगे तो वहाँ रुकोगे कहीं ना कहीं, जहाँ पे भी Accommodation बसेरा मिलेगा टेम्पोररी, उसका तो पेमेंट कंपनी करेगी। ये जो तुम गए हो अपने सुख के लिए गए हो, कि ऑफिशियल टूर। अब इसमें भी सरकार परक्विजिट जोड़ के तुमसे Tax देगी क्या? नहीं ना, तो इसका परक्विजिट वैल्यू क्या है? नील। समझ गए बात को? इसीलिए मैंने बोला, और ये यहां ही नहीं, ये हर जगह है, पूरे Income Tax सैलरी में छाया हुआ है कि भाई ऑफिशियल पर्पस हो गया ना तो नील है, तो बच गए तुम, ठीक है। याद है जो अलाउंसेस कैडबरी हट जो ऑफिस पर्पस के लिए मिलता है, उसने बोला था ना कि जितना ऑफिस पर्पस के लिए खर्चा हुआ उतना माइनस कर दो, जो मुनाफा है केवल उतना ही टैक्सेबल है। वहां भी तो यही फंडा था, यहां भी यही फंडा है। इसलिए मैंने बोला कि जब तुम्हारे साथ ये दुष्टमी होगी प्रैक्टिकल वर्ल्ड में, not in exam, exam में तो तुम ऐसे ही करना, पर प्रैक्टिकल वर्ल्ड में जब बोलेगा कि दो घर है ऐसे ऐसे, तो सीधा रियल वर्ल्ड में क्या बोलोगे क्लाइंट को कि देखिए उसको वो घर परमानेंट मत दीजिए, फ्लैट की चाबी उसको लेते देते रहिए, जब वो जाएगा तब यूज करेगा, बाकी टाइम कोई और यूज करेगा, तब वो ऑफिशियल टूर कहलाएगा। और तब फिर उसकी वैल्यू कितनी होगी? नील। तब दो घर का परक्विजिट नहीं, सिर्फ एक ही घर का जोड़ा जाएगा। Are we clear on this? कोई प्रॉब्लम नहीं? ठीक है। अच्छा, यहाँ तक क्लियर है सबको। अब मैं तुमको एक स्पेशल केस कराने जा रहा हूँ जो मेरे साथ हुआ था, ठीक है। I am a resident of Calcutta, घर यहीं पे, परिवार, अपब्रिंगिंग मेरी यहीं की है। तो जब मुझे जॉब लगी चेन्नई में के पी एम जी, तो ऑब्वियसली मैं जाऊंगा वहाँ पे। उनकी पॉलिसी है कि कोई भी नया एम्प्लॉय अगर किसी दूसरे शहर से ट्रांसफ़र होके यहाँ आया रहने के लिए, तो उसको तो घर ढूंढना पड़ेगा कि नहीं, तो एक हफ्ते के लिए वो आपको एक गेस्ट हाउस प्रोवाइड कर देंगे। क्या करेंगे? एक हफ्ते के लिए वो कुछ, मतलब वो उनका खुद का नहीं है, वो भी किसी से वो रेंट पर लेके ही आपको देंगे। तो वो एक हफ्ते के लिए आपको गेस्ट हाउस प्रोवाइड कर देंगे ताकि आप वहाँ रह लो पर्सनल पर्पस, और फिर एक हफ्ते में आप ढूंढ के अपना कहीं बंदोबस्त कर लो, ठीक है। Whenever an employee is transferred, transferred, मैं टेम्पररी नहीं बोल रहा हूं, मैं ऑफिस टूर नहीं बोल रहा हूं सर। ऑफिस टूर का मतलब क्या होता है? गए आए, that is office tour. No, office tour का मतलब क्या है? हम यहां के हैं, गए, काम खत्म किए, आए। ट्रांसफर का मतलब क्या है? छोड़ ही दिए, अब तो वहीं पे रहेंगे। अब मैं कैलकाटा का निवासी, अगर मैं चेन्नई में गया तो मैं तो ट्रांसफर ही हो गया एक तरह से, मैं तो वहीं पे रहने जा रहा हूं, तो मेरे को तो वहां घर ढूंढना पड़ेगा, ठीक है। इन सच केसेस कंपनी आपको जो भी सुविधा वगैरह प्रोवाइड करती है रहने के लिए आपके लिए, पहले पंद्रह दिन एग्जेम्प्ट होता है। पहले पंद्रह दिन क्या होता है? एग्जेम्प्ट होता है। अच्छा, मुझे कितने के लिए मिला था? एक हफ्ते के लिए मिला था। जिस गेस्ट हाउस में उन्होंने मुझे रुकाया था कितने के लिए? एक हफ्ता। तो एक हफ्ता पंद्रह दिन से तो कम ही है। तो वो जो एक हफ्ते का उसका चार्ज था, it was a nice guest house, शायद उसका दिन का ढाई हजार रुपये कुछ था। तो पंद्रह दिन का कितना, एक हफ्ते कितना होता है? ढाई हजार इंटू सात कर लो यार, साढ़े सत्रह हजार। तो वो एग्जेम्प्ट है, ठीक है। क्या है वो? एग्जेम्प्ट है। मैं रह रहा हूं पर्सनली, मेरे लिए है वो, लेकिन क्या है कि I have been relocated from one place to another place, तो सरकार बोलती है पंद्रह दिन तक का हम लोग आपको छूट दे देंगे।
वो ऑफिशियल टूर थोड़ा ना था। ऑफिशियल टूर का मतलब तो होता कि मैं कलकत्ता से चेन्नई गया और वापस कलकत्ता आ गया, वैसा थोड़ा था। वो तो मेरे को शिफ्ट ही होना था पूरा वहाँ पे। तो बोला पहले पंद्रह दिन के लिए जो भी आपको बसेरा मिल रहा है वो एग्जेम्प्ट है। ठीक है, फंडा क्लियर है ना? टूर और ट्रांसफर में फर्क समझते हो ना? टूर और ट्रांसफर में फर्क क्या है सर? टूर का मतलब है हम हैं तो यहीं के, जाएंगे और फिर आ जाएंगे, और ट्रांसफर मतलब छोड़ ही दिए, अब वहीं पे रहेंगे। ठीक है, special case sir clear with you? ठीक है, ध्यान से पढ़ना, मैं अच्छे से इसको डिस्कस कर दूंगा, दिक्कत नहीं होगा, सिंपल है। अच्छा मान लो जब मुझे ट्रांसफ़र किया गया, मतलब फ्रॉम कैलकाटा टू चेन्नई, अगर वो लोग मेरे को हफ्ते भर के बजाय महीने भर के लिए दे देते यूज़ करने तो तो सर पहले पंद्रह दिन का एग्जेम्प्ट और बाद वाले पंद्रह दिन का टैक्सेबल। सही है, ठीक है। नेक्स्ट पढ़ते हैं। यहाँ बहुत सारे अलग अलग केसेस हैं, ध्यान से पढ़ना, मेरे स्पीड से पढ़ना, अपनी स्पीड से भागना मत, ठीक है, क्योंकि बहुत सारी छोटी छोटी बातें बतानी पड़ेंगी। यहाँ बात और एटीट्यूड से ना आंसर चेंज हो जाता है। बहुत सारे स्टूडेंट्स को ना ये ऑफिशियल टूर और ट्रांसफ़र में फ़र्क ही समझ में नहीं आता, ठीक है। तो हड़बड़ी करके मत पढ़ना, सही तरीके से पढ़ना। जरा सी अगर अपने दिमाग में गलत बात ले आओगे तो पूरा आंसर ही चेंज हो जाएगा तुम्हारा। भाई ऑफिशियल टूर का मतलब फिर से क्या है? गए आए। और ट्रांसफर का मतलब क्या है? सर शिफ्ट हो गए वहीं पे, अब अब यहाँ नहीं है, ठीक है। क्लियर ना मेरी बात? Okay. Compute perquisite value on the following transaction of Rahul. Rahul is the M D, बाप रे बड़ा एम्प्लॉई है। एम डी भी तो एम्प्लॉई होता है ना, सैलरी की पहली क्लास में सिखाया था, ठीक है। मैनेजिंग डायरेक्टर भले कितना बड़ा हो, उसको जो तनख्वाह मिलती है वो सैलरी हेड में टैक्सेबल है, वो पीजीबी में टैक्सेबल नहीं है। तो बड़ा एम्प्लॉई है ताज का, ताज का एमडी है, तो ये तो अपने परिवार के साथ ताज होटल के किसी रूम में रुकता होगा, है ना। इसका मंथली सैलरी देखो यार, अच्छा मंथली अगर पंद्रह लाख है तो एनुअल वन पॉइंट एट करोड़, सही बोला मैंने? पंद्रह लाख इंटू ट्वेल्व कितना हो गया?
वन पॉइंट एट करोड़ है ना, पंद्रह लाख महीने का है। तो वो ताज का एम डी है, ये तो कम लिखा है, ज़्यादा ही होगा। ये ताज ग्रुप ऑफ इंडस्ट्रीज का एम डी होना, तुम समझ रहे हो कितना बड़ा काम है ये। इनका पैकेज कुछ भी हो सकता है, पंद्रह करोड़ बीस करोड़ कुछ भी, ये तो कम लिखा हुआ है वन पॉइंट एट करोड़, दो करोड़ नहीं होगा, पंद्रह बीस करोड़ होता है इनका पैकेज, बहुत बड़ा। अरे इनके ऊपर जिम्मेदारी भी उतनी होती है, हेडेक भी उतना ही होता है, एक छोटा सा भी कुछ हो जाता है तो गाली सीधा इनको पड़ती है, ठीक है। नीचे, during the year he was provided accommodation in the star hotel in Kolkata where the hotel charges are दस हजार रुपया पर डे। तो इसको रहने के लिए होटल ही मिला है, ठीक है, रहने के लिए होटल का ही कमरा मिला, उसी में रहता है। जब आपको रहने के लिए होटल मिला, होटल इंडस्ट्री, तो आपके लिए परक्विजिट वैल्यू का फॉर्मूला पंद्रह परसेंट होता है कि चौबीस परसेंट होता है? तो चौबीस परसेंट ऑफ सैलरी या फिर the rent charges whichever is lower. तो चौबीस परसेंट ऑफ सैलरी, एक बार कैलकुलेटर उठाओ, एक करोड़ अस्सी लाख का चौबीस परसेंट बोलो तो मतलब जीरो में गड़बड़ हो जाएगा। एक करोड़ एक करोड़ अस्सी लाख इंटू चौबीस percent, forty three lakh, forty three point two lakh, ठीक है, ऐसे बोलो forty three point two lakh, ये आया चौबीस परसेंट। अच्छा, अब ये रेंट कितना है, दस हजार रुपया पर डे, साल का तीन सौ पैंसठ दिन, तो दस हजार इंटू तीन सौ पैंसठ, thirty six point five lakhs है ना। तो रूम का रेंट कितना है, thirty six point five lakh, जबकि चौबीस परसेंट कितना है, ज़्यादा है, forty three point two lakh. दोनों में से हायर लेंगे कि लोअर लेंगे? सर लोअर, तो फोर्टी थ्री लाख की thirty six lakh, thirty six point five lakh, सही है कि नहीं है? समझे? तो लोअर लेना होता है ना अपने को। दस हज़ार रुपया पर डे का रूम का रेंट, ये फाइव स्टार का रेट होता है। फाइव स्टार में किसी भी फाइव स्टार होटल में जो सबसे सस्ता कमरा होता है ना, छोटा कमरा, उसका रेट होता है दस हज़ार रुपया पर डे का, ठीक है। और मैं बता दूँ, दस हज़ार रुपया पर डे वाला कमरा अच्छा नहीं होता, मतलब एकदम ही छोटा होता है, you don't have that feeling. और और फाइव स्टार होटल में ना एक बहुत बड़ा झमेला है, ये लोग तुमको तुम्हारे रूम का एक कार्ड देंगे, it it's a smart card, मतलब वो चाबी टाइप में स्मार्ट कार्ड रहता है। लिफ्ट भी जो उनकी चलेगी ना, वो भी स्मार्ट कार्ड से चलती है। और प्रॉब्लम क्या है, सपोज मान लो कि तुमने एक फाइव स्टार होटल है बीस तल्ले का, तुमने सस्ता वाला रूम सेलेक्ट कर लिया अपने लिए जो है दसवें तल्ले पे कहीं पे, और तुम्हारे पास स्मार्ट कार्ड है। अब तुम सोचे ठीक है ना, रह भले छोटे रूम में पर पूरे होटल में भ्रमण करके देखते हैं ऊपर से नीचे, तुम्हारा मन कर रहा है, जा नहीं पाओगे। लिफ्ट में जब तुम एंटर करोगे वहाँ पे वो अपना कार्ड लगाओगे, वो सिर्फ दसवें तल्ले पे ही खुलेगा, तुम बाकी किसी फ्लोर में ऊपर नीचे उतर नहीं पाओगे देखने के लिए उसकी क्या फैसिलिटी, क्या लग्जरी, कुछ नहीं। तो ये तो लोग बना ही रखे हैं ऐसा ताकि इंसान हमेशा महंगा वाला कमरा ले, ठीक है। किसी भी दिन कभी जब खाली टाइम हो, फाइव स्टार होटल का कोई वेबसाइट खोलना और टैरिफ रेट चेक करना। टैरिफ मतलब ए रूम्स के रेट जो होते हैं उसको टैरिफ रेट चेक करना, तुमको दस हज़ार से स्टार्ट होते हुए चार लाख तक मिलेगा एक दिन का। चार लाख कोई तो देता होगा, रुकने का। अब इधर आते हैं, तीन अलग अलग क्वेश्चन है। Question number one, he has been provided accommodation in the hotel throughout the year, मतलब उसको ट्रांसफर नहीं किया गया, वो होटल में ही रहता है। तब उस केस में सर परक्विजिट वैल्यू कितना आएगा? अभी निकाले थे thirty six point five lakhs, रहने के लिए होटल ही मिला है, तो चौबीस परसेंट और the rent whichever is lower. ठीक है, done. Next sir, second point, अब ऊपर पढ़ते हैं, ये अगला क्वेश्चन अलग क्वेश्चन है एकदम, ठीक है। He has been provided accommodation on an official tour to Kolkata, तो ये कोलकाता है के ऑफिशियल टूर है, मतलब वो है कहीं का और यहाँ बीस दिन आके काम करके वापस चला जाएगा। यहाँ पे नंबर ऑफ डेज से कोई मतलब नहीं है, ये जो ट्वेंटी डेज दिखा हुआ है ना, ये यूजलेस है। ट्वेंटी डेज तुमको बहकाने के लिए डाला है कि तुम बोलोगे अच्छा पंद्रह दिन एग्जाम पांच दिन टैक्सेबल। सर वो ट्रांसफर के केस में होता है, ये ट्रांसफर नहीं टूर है। ट्रांसफर और टूर में फर्क समझते हो ना, मतलब वो कोलकाता आया है काम से और फिर वापस चला जाएगा, तब तो ये उसका पर्सनल माना ही नहीं जाएगा, परक्विजिट वैल्यू जीरो। सही है, समझ रहे हो बात को? अच्छा मैं जब गया था वहां चेन्नई, मैं टूर पे गया था कि ट्रांसफर हुआ था? हाँ, तो मेरे केस में वो नौटंकी है, पंद्रह दिन एग्जाम फिर टैक्सेबल। अब पढ़ो इधर तीसरा केस, अब की बार टूर है कि ट्रांसफर है, तो ट्रांसफर वाले केस में उसको शिफ्ट किया गया है, रीलोकेट किया गया है from Mumbai to Calcutta, shift किया ट्रांसफर, और रहने के लिए होटल दिया, तो पहले पंद्रह दिन exempt, five days taxable. Tour और ट्रांसफर में फर्क समझ में आता है तो बात करें सर, तो अब आप इसकी, इस आदमी की पाँच दिन की तनख्वाह बताओ मेरे को। पाँच दिन का परक्विजिट कैलकुलेट करना है तो पाँच दिन की सैलरी कितनी बता सकते हो क्या? हाँ सर, महीने का पंद्रह लाख है। महीने का कितना कमाता है ये? <laughs> पंद्रह लाख। तो पाँच दिन का कितना कमाता होगा? पंद्रह lakh for thirty days, one month. तो फाइव डेज का कितना, into five divide by thirty, ढाई लाख आ रहा है मेरा, है ना। तो पाँच दिन का ढाई लाख कमाता है, तो पाँच दिन की सैलरी ढाई लाख है। ढाई लाख का चौबीस परसेंट, रुक तो होटल में रहा ना, स्टार होटल, तो ढाई लाख का चौबीस परसेंट, ढाई लाख का चौबीस परसेंट बोलो साठ हजार। और पांच दिन का जो रूम का रेंट है वो कितना है? दस हजार रुपया पर डे इंटू पांच, पचास हजार। तो साठ हजार और पचास हजार, whichever is lower, the answer is पचास हजार। हाँ, ये बोला ना कि ताज इंडस्ट्रीज में एम डी है, होटल में रुका है। होटल का एम्प्लॉय होना जरूरी नहीं है, पर रुका तो होटल में ही है ना, ये तो हमको बता ही दिया ना, देखो स्टार होटल में रुका है वो। हाँ, होटल है तो चौबीस परसेंट, होटल एम्प्लॉय होने से फर्क नहीं पड़ता। अब होटल एम्प्लॉय है पर रहता नॉर्मल जगह है तो फिर वैसे ही ना, स्टे होटल में होना चाहिए। ठीक है, क्लियर? टूर और ट्रांसफर का फर्क समझ में आ रहा है? अगर ऑफिशियल टूर है तो जीरो, पर ट्रांसफर है तो पंद्रह दिन एग्जाम फिर टैक्सेबल। ठीक है, कोई डाउट है यहाँ पर किसी को भी? अच्छा, मैं एक चीज़ बोलता हूँ, एक स्टूडेंट है जो मैथमेटिकली एक डिफरेंट आंसर भी निकाल सकता है। जैसे एक स्टूडेंट ने बोला sir can I do it like this, लिखना है।
मतलब उसने पंद्रह लाख का कैलकुलेशन करने के बजाय एनुअली एक बार में निकालना चाहता है वो, ठीक है। ऐसे भी तो बोल सकते हैं कि साल का कितना कमाता है, एक point one point eight crore, तो पाँच दिन का कितना into five by three sixty five, तो यहाँ तो डेसिमल्स का चक्कर आ जाएगा ना, थोड़ा डिफरेंट हो जाएगा। Do it, थोड़ा डिफरेंट हो गया कि नहीं? वो five by three sixty five का कमाल है, फाइव बाई थ्री सिक्सटी होता तो ठीक है, पर five by three sixty five की वजह से ऐसा हो रहा है। अल्टीमेट आंसर सेम आ रहा है, बट बीच का नंबर तो चेंज हो गया ना, साठ हज़ार के बदले फिफ्टी नाइन थाउजेंड समथिंग, तो ये भी चलेगा। तुम अगर मंथली वाला सैलरी के बदले एनुअल सैलरी से काम करोगे तो फिगर डिफरेंट आएगा, चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है, ये भी अलाउड है, ठीक है। Tax में ऐसा होता है कि कई जगहों पे दो अलग अलग आंसर आ जाते हैं, थोड़ा फर्क रहता है, चलता है, कोई दिक्कत नहीं है, वो बड़ी बात नहीं है। ये मैथ्स की क्लास नहीं है कि every student must have same answer, ये टैक्सेशन है, तो there is a practical thing attached to it, तो थोड़ा आंसर ऊपर नीचे हो सकता है, चलेगा। क्लियर है ये? टूर और ट्रांसफर फर्क समझ में आ रहा है ना? टूर बोलोगे तो नील, ट्रांसफर बोलोगे तो सर पंद्रह दिन एग्जाम फिर टैक्सेबल। डन है, खत्म आर एफ ए आप लोग का। अब नेक्स्ट हम लोग मूव करने वाले हैं किसमें, second perquisite of the day, domestic perquisite. इसमें ज़्यादा कुछ नहीं है क्योंकि इसमें जो था वो कल कर लिए, ये देखो सम्स करके आ गए। वो याद है सस्ता एम्प्लॉय महंगा एम्प्लॉय, ये वही वाला है, ठीक है। डोमेस्टिक परक्विजिट मतलब घर में ही आपको स्टाफ, गैस, इलेक्ट्रिसिटी, वाटर दिया है, तो उसकी वैल्यू कितनी होगी, जितना कंपनी का खर्चा लग रहा है उतना ही होगा, है ना। कंपनी ने आपके इलेक्ट्रिसिटी का बिल का जो पेमेंट कर रहा है वही जो अमाउंट है वही होगा परक्विजिट वैल्यू। तो यहाँ पे परक्विजिट वैल्यू निकालना बहुत आसान है। सारी कहानी किस चीज के इर्द गिर्द घूमती है? Perquisite value. We are expecting every time we open up a new perquisite, we are expecting to have a perquisite value, but in this case there is no formula. बोला सिंपल है, आपको एक घर में स्टाफ दिया है तो उसकी वैल्यू कितनी होगी? स्टाफ का सैलरी, कंपनी स्टाफ को जितना भी तनख्वाह देता होगा वही हो गया। The answer is actual cost.
नेक्स्ट, गैस, आपको घर में गैस, इलेक्ट्रिसिटी, वाटर मिल रहा है, ठीक है, तो बॉस जो भी बिल पेमेंट करता होगा उसका वही है, तो परचेज्ड बाय the employer, मतलब ये गैस, वाटर, इलेक्ट्रिसिटी एम्प्लॉयर खुद मैन्युफैक्चर नहीं करता, कंपनी से खरीदता है, तो जो उसका खर्च लगा वही है एक्चुअल कॉस्ट। थर्ड केस, मान लीजिए कि आप जिस कंपनी में जॉब करते हो वो खुद इलेक्ट्रिसिटी बनाती है, हो सकता है कि नहीं, तुम एक इलेक्ट्रिसिटी कंपनी में ही काम करते हो, तो दे मैन्युफैक्चर इलेक्ट्रिसिटी, और तुम्हारे घर का बिजली का बिल भी ऑब्वियसली वही दे रहे हैं। तो अब इस केस में परक्विजिट वैल्यू क्या होगा? मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, क्योंकि तुम्हारी कंपनी बनाती यही है, तो उनका जो मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट है वही लिया जाएगा परक्विजिट वैल्यू, ठीक है। तुम बिस्लरी में काम करते हो, बिस्लरी नाम जानते हो ना, पानी, तो तुम्हारे घर में रोज बिस्लरी का टंकी आता है, तो कंपनी का जो मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट है वही लिया जाएगा, एम आर पी नहीं लिया जाएगा। डन है। तो यहाँ कोई फॉर्मूला वॉर्मूला नहीं मिला, तो ये तो सर सबसे आसान और सबसे छोटा है, इतना छोटा तो आगे कोई भी नहीं है जितना ये है। खत्म हो गया सेकंड परक्विजिट। थर्ड, अब यहाँ पे काम करना पड़ेगा, ये इतना छोटा नहीं है।
एक बार ड्रॉ कर लो, फिर मैं पूरी कहानी डिस्कस कर दूंगा, ठीक है। लिखा पढ़ी हो गया सबका, ठीक है। ये एक जो अभी ऊपर तुमने बनाया ना, ये है मास्टर समरी चार्ट, ठीक है, एकदम जो अभी दो पेज तक पूरा लिखा हुआ है, पलट के देखो दो पेज का ही है ये। इसके बाद तो अगले पेज पे Motor Car है, टर्न करो, है ना, अगले पेज में भी तो है ना Motor Car, चार नंबर चालू हो जाता है तो अगले पेज में Motor Car. Motor Car बवाल है, Motor Car वाला जो परक्विजिट है वो बवाल है, आज पढ़ाऊंगा अलग ही है एकदम। जैसे मैंने, मेरा सबसे फेवरेट दो Perquisites है घर और गाड़ी, ये तो चाहिए ही चाहिए जीवन में, इसके बिना गुजारा नहीं है, घर और गाड़ी। और घर और गाड़ी इन दोनों के लिए इन होनहारों ने जो फॉर्मूला बना रखा है वो ऐसा है कि वैल्यू असली में बहुत ज़्यादा है मार्केट वैल्यू, पर सॉल्व करके जो निकलेगा वो बहुत कम निकलेगा और Tax कम देना पड़ेगा। तो अच्छी बात है कि नहीं है? घर में ही तुमने देखा कि घर का मार्केट वैल्यू बहुत ज़्यादा होता है, जबकि एक्चुअली आपसे हम परक्विजिट कितना बोलते हैं, पंद्रह percent of salary, which is very less. Actually घर का जो कॉस्ट होता है वो पंद्रह परसेंट सैलरी नहीं होता, हमेशा ज़्यादा ही होता है, पर ये तो पंद्रह परसेंट ले रहे हैं, तो अच्छी बात है कि नहीं है? गाड़ी में भी वैसा ही होगा, गाड़ी में भी तुम देखोगे गाड़ी का एक्चुअल खर्चा बहुत ज़्यादा होता है, पर इनका परक्विजिट वैल्यू बहुत कम निकल के आएगा, which is good, ठीक है। तो गाड़ी में तो जाएंगे बाद में, लेकिन अभी गाड़ी की बात नहीं है, अभी बात हो रही है गाड़ी छोड़ के मूवेबल असेट्स। इधर देखो, यहां पर सीन थोड़ा समझना पड़ेगा, ये समरी चार्ट है, ठीक है। मूवेबल असेट्स किसी भी टाइप का होता है। मैं एक बार के लिए तुमको तीन नाम बोल रहा हूं, तुम वो तीन नाम ही रट्टा कर लो एक बार के लिए, बस मैं तीन नाम बोल रहा हूं। Number one laptop, number one एकदम खोपड़ी में बात करो, लैपटॉप मतलब लैपटॉप, कंप्यूटर, पीसी, सब, every type of computer that you can think of, okay. Just अपने बात करने के लिए क्या बोलेंगे, लैपटॉप, ठीक है, number one laptop. Number two car, number two, अच्छा जब मैं कार बोल रहा हूं तो मतलब कार, बाइक, सब कुछ, ठीक है, मतलब any type of vehicle that you are getting, car और bike. Number three furniture, number three furniture, ठीक है। तो तुम लोग बस एक बार के लिए अपने खोपड़ी में तीन मूवेबल असेट डाल लो, laptop, car, furniture, L C F, ठीक है, laptop, car, furniture, L C F, ठीक है। अब देखो दो अलग अलग बातें हैं, दो अलग अलग बातें हैं। सबसे पहले है यूज, सबसे पहले क्या है, don't you don't highlight, I will highlight.
मतलब मान लो कि एक बार पूरा मत पढ़ो, पूरा पढ़ोगे तो गड़बड़ होगा, खाली मेरे को सुनो। मैं कंपनी में जॉब करता हूँ, ठीक है, मैं एम्प्लॉय हूँ, कोई कंपनी है, मैं जॉब करता हूँ, तो कंपनी मुझे लैपटॉप दिया है यूज़ करने के लिए, ऑफिस पर्पस या पर्सनल पर्पस या सिर्फ पर्सनल पर्पस, व्हाटएवर, ठीक है। कंपनी ने मुझे लैपटॉप दिया है यूज़ करने के लिए, मतलब मैं ओनर नहीं बनाऊँ लैपटॉप का, केवल यूज़ करने के लिए दिया है। तो whether it is for official purpose और पर्सनल पर्पस और whatever, the value is nil, the perquisite value is nil, उसका परक्विजिट वैल्यू जीरो होगा। सरकार ने उसको एग्जेम्प्ट कर दिया, क्योंकि ये सच है सर, आज आप जिस भी कंपनी में जॉब करने जाओगे आपको लैपटॉप मिलेगा। मेरे को सबसे पहले लैपटॉप का चस्का, जैसे तुम लोग को तो अभी आजकल ऑनलाइन क्लास है तो लैपटॉप तुम्हारे घर में है, but I am talking about two thousand eleven, okay. तब ये ऑनलाइन क्लासेस का कोई चक्कर होता ही नहीं था, तब लैपटॉप तो घर में नहीं होता था कभी भी, ओके। तो मेरे को सबसे पहले लैपटॉप हाथ में जो चस्का वो मिला, वो कब मिला? के पी एम जी में। उन्होंने बोला ये रहा लैपटॉप, लेके हांडो, ठीक है। मतलब वो लैपटॉप जिंदगी बन चुका था। वो बैकपैक होता है ना इससे, उसमें हर वक्त लैपटॉप लेके हांडो, ऑफिस में थ्रू आउट लैपटॉप में काम चल रहा है दिन भर, ठीक है। घर जाओ यही लैपटॉप ले जाओ। और एक खुशखबरी की बात ये थी, के पी एम जी वालों की ये अच्छी चीज़ है कि लैपटॉप में वो लोग ज़्यादा रिस्ट्रिक्शन डाल के नहीं रखते, मतलब तुम अपने लैपटॉप में मूवीज़ भी देख सकते हो, गाना भी देख सकते हो, वो लोग ब्लॉक नहीं करके रखे। तो सारा दिन तुम काम कर लिए, अब तुम घर आओगे तो you want to watch a movie, ठीक है, तो obviously you are watching a movie in the laptop which is company's laptop, तो ये तो पर्सनल पर्पस हुआ। सरकार बोलती है लैपटॉप जरूरी है, लैपटॉप एक एम्प्लॉय का अभिन्न हिस्सा होता है, उसके साथ हमेशा रहता है। आज तुम कॉपी में काम कर रहे हो, जिस दिन तुम्हारा डिग्री विग्री मिल गया तुम्हारा पेपर पेन बंद हो जाएगा, मैं बता रहा हूँ, टच करना ही, तुम सिर्फ लैपटॉप में ही काम करते रहोगे, तबला बजता रहेगा दिन भर, ठीक है। तो लैपटॉप को सरकार ने क्या किया, एग्जेम्प्ट। ओके, सो कंपनी अगर यूज करने के लिए लैपटॉप दे रही है, चाहे ऑफिस पर्पस हो चाहे पर्सनल हो, it is totally exempt. Suppose मान लो कंपनी ने एम्प्लॉय के बच्चे को एम्प्लॉय के बच्चे को लैपटॉप दिया घर पे यूज करने के लिए, बेटा खेलो, मतलब उस लैपटॉप पे कोई ऑफिस वर्क होता ही नहीं है, तो भी एग्जेम्प्ट। तो फुल्ली पर्सनल है फिर भी एग्जेम्प्ट। लैपटॉप को सरकार ने, अगर लैपटॉप सरकार दे रही यूज कर, मतलब कंपनी दे रही यूज करने के लिए, तो गवर्नमेंट ने उसको एग्जेम्प्ट कर दिया है। क्लियर है? अच्छा, तीन असेट है, लैपटॉप, दूसरा क्या है, कार। अगर आपकी कंपनी ने आपको गाड़ी दिया है यूज करने के लिए तो तब सर उसका परक्विजिट है, और वो यहां नहीं सीखेंगे, वो अगले टॉपिक में सीखेंगे, वो यहां नहीं है, वो अगले टॉपिक में आएगा, ठीक है। थर्ड, अगर आपकी कंपनी ने आपको फर्नीचर वगैरह दिया यूज करने के लिए तो, तो सर हमको मालूम है क्या होता है फर्नीचर के केस में, अभी पढ़ के आए हम लोग, टेन परसेंट ऑफ कॉस्ट अगर खरीदा हुआ है तो, और अगर भाड़े का फर्नीचर है तो भाड़ा, ठीक है। तो ये देखो, Perquisite value of use. तीन असेट्स हैं, पहला असेट कौन सा है? लैपटॉप, कंप्यूटर वगैरह के लिए क्या होता है? जीरो। गाड़ी यूज करने के लिए क्या लिखा है देखो, लेटर, मतलब अगले पेज में आएगा वो, वहां पे Motor Car का, ठीक है। और बाकी अदर्स मतलब क्या देगा? ज्वेलरी तो देगा नहीं, एक कंपनी एम्प्लॉय को ज्वेलरी देता है क्या? लो पहन के हंडो, ठीक है, क्या देगा वो? कुछ फर्नीचर टाइप का कुछ देगा ना। तो फर्नीचर वगैरह के लिए क्या आंसर क्या है सर? वही जो हम आर एफ ए में सीख के आए हैं, same ten percent of cost. अगर कंपनी का खरीदा हुआ है और कंपनी ने खुद भाड़े पे लेके तुमको दिया है तो द भाड़ा, ठीक है। Are we clear? इस ये ठीक है। तो तीन पॉइंट, इसको अपने क्या कहते हैं इधर, perk don't highlight, perquisite value of use, मतलब कंपनी ने आपको केवल इस्तेमाल करने दिया है, आप उसके मालिक नहीं बने हो, कंपनी ने आपको केवल इस्तेमाल करने के लिए दिया है, ठीक है। तो परक्विजिट वैल्यू ऑफ यूज कैसे कैलकुलेट करते समझ गए? लैपटॉप यूज करने दिया है जीरो, गाड़ी यूज करने दिया है नेक्स्ट टॉपिक, फर्नीचर यूज करने दिया है सर खरीदा हुआ फर्नीचर है कंपनी का तो टेन परसेंट कॉस्ट, वरना हायर रेट है तो हायर चार्जेस। डन है ये, इसको कहते हैं परक्विजिट वैल्यू ऑफ यूज। अब सर दूसरा देखो गौर से, तुम लोग हाईलाइट नहीं करोगे, क्या लिखा है मैंने? Sale at discount. इसका क्या मतलब है सुनो ध्यान से, मैं बताता हूँ ध्यान से, ठीक है। मैं कंपनी में जॉब कर रहा हूँ, कंपनी ने मुझे कोई एसेट दिया था यूज करने के लिए, कंपनी ने मुझे कोई एसेट दिया था यूज करने के लिए। फिर से वही मन में सोच लो, तीन एसेट, लैपटॉप, कार, फर्नीचर, ठीक है। लैपटॉप या कार या फर्नीचर, इस बार तीनों के लिए आंसर सेम है, इस बार तीनों के लिए आंसर सेम है, लैपटॉप, कार या फर्नीचर। तो लेटेस्ट से कंपनी ने मेरे को लैपटॉप दिया था यूज करने के लिए कि आप यूज कीजिए, वो कंपनी का ही है पर आप यूज कीजिए। चार महीने मैंने यूज किया, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, चार महीने। और फिर मेरे को मन में आया कि मैं खरीद ही लेता हूँ, तो मैंने कंपनी को बोला ये लैपटॉप ना मैं खरीदना चाहता हूँ पर्सनल पर्पसेस के लिए, I want to buy, I want to become the owner, मैं खरीदना चाहता हूँ, ठीक है, सस्ते में दे दोगे क्या? तो कंपनी बोला ठीक है तुम हमारे एम्प्लॉय जाओ दस हज़ार में ले लो। लैपटॉप महंगा था पर उन्होंने कितने में दे दिया मेरे को? दस हज़ार में। तो यहाँ पे मैंने खरीदा है, सस्ते में खरीदा, ये जो डिस्काउंट है ये भी तो एक मुनाफा है कि नहीं है? तो अब हम निकालेंगे परक्विजिट वैल्यू ऑफ सेल। क्या निकालेंगे? पहले चार महीने मुझे यूज करने के लिए दिया था तो उस चार महीने का परक्विजिट वैल्यू निकाल लिया, इंटू फोर बाई ट्वेल्व जो भी होता है निकाल लिया, ठीक है। अब लैपटॉप था तो लैपटॉप का तो जीरो है, पर बाकी चीज में निकलेगा। और फिर मैं खरीद रहा हूं तो खरीदने का परक्विजिट वैल्यू अलग होता है, perquisite value of sale. Sir यहां परक्विजिट वैल्यू कितना होगा?
Very simple, W D V minus sale proceed. अब मान लो वो जो लैपटॉप उन्होंने मुझे दिया उसका सॉल्व होके डब्ल्यू डी वी आ रहा है पच्चीस हजार। डब्ल्यू डी वी समझते हो ना? हाँ, ऑब्वियसली वो लैपटॉप अगर लाख रुपए का, तो अभी तो डेप्रिसिएशन भी तो हुआ होगा ना भाई। तो मान लो कंपनी ने जो लैपटॉप मेरे को दिया उस लैपटॉप का आज के दिन कंपनी के लिए डब्ल्यू डी वी कितना है, पच्चीस हजार, और कंपनी ने मुझे दे दिया, बोला ठीक है तुम दस हजार में ले लो, तो I paid only दस हजार फॉर that computer. मुनाफा कितना हुआ मुझे, पंद्रह हजार। तो परक्विजिट वैल्यू ऑफ सेल कितना है, पंद्रह हजार। तो परक्विजिट वैल्यू ऑफ सेल का फॉर्मूला क्या है, W D V minus sale proceeds. समझ में आ रहा है क्या, W D minus sale proceed. तो अब मैंने कंपनी से सस्ता कंप्यूटर खरीद लिया दस हज़ार का, अब उस कंप्यूटर को मैं जो भी करूंगा करूंगा, पर्सनली खेलना वोलना जो भी करना वो करेंगे। तो परक्विजिट वैल्यू ऑफ सेल क्या होता है, जितना डिस्काउंट अमाउंट है उतना ही। तो कंपनी अपने एम्प्लॉय को तो सस्ते में बेचेगा, महंगे में तो बेचेगा नहीं। नेक्स्ट एग्जाम्पल सुनो, कंपनी ने मुझे गाड़ी दी थी यूज़ करने के लिए, चार महीने तक मैंने गाड़ी को यूज़ किया, प्यार हो गया गाड़ी से, ठीक है। तो चार महीने तक तो तुम निकालोगे परक्विजिट वैल्यू ऑफ यूज, चार महीने तक क्या निकालोगे, परक्विजिट वैल्यू ऑफ यूज। फिर अब मैंने खरीद लिया तो अब तुम निकालोगे परक्विजिट वैल्यू ऑफ सेल। अच्छा, उस गाड़ी का जो डब्ल्यू डी वी है वो कंपनी के बुक्स में है दो लाख। डब्ल्यू डी वी कितना है, दो लाख। कंपनी से मैं खरीदना चाहता हूं, मैंने बॉस से बात की, सर प्लीज मेरे को दे दो ये गाड़ी, सस्ते में दे दो। तो उसने बोला ठीक है सिद्धार्थ तुम पचहत्तर हज़ार रुपया दे दो। तो मैंने पचहत्तर हज़ार रुपया दिया, उन्होंने मेरे को गाड़ी दी, मेरे को फ़ायदा कितने का हुआ, सवा लाख। सही बोला ना मैंने, दो लाख का डब्ल्यू डी वी है, मेरे को मिला कितने, पचहत्तर हज़ार का, तो सवा लाख का फ़ायदा। ये सवा लाख जो मेरा मुनाफा, यही क्या है, perquisite value of sale. Are you clear on this? ठीक है, समझ में आ रहा है। तीसरा एग्जाम्पल लो, एक लैपटॉप का दिया, एक गाड़ी का दिया, अब फर्नीचर का देंगे, ठीक है। कंपनी ने फर्नीचर रखाया मेरे पास घर में, ठीक है, music system, T V, fridge, A C, whatever. उस फर्नीचर को पहले चार महीने तक तो मैंने यूज़ किया, तो चार महीने के लिए तुम यूज़ का परक्विजिट निकालोगे, ठीक है। फिर मेरा मन हुआ मैं खरीद ही लेता हूँ ना, तो मैंने खरीद लिया कंपनी से। अब खरीदेंगे तो फिर से वही बात है, इन सारे असेट्स का डब्ल्यू डी वी आ रहा था एक लाख रुपया। कंपनी से मैंने बात की प्लीज़ मेरे को दे दो, उन्होंने बोला ठीक है पचास हज़ार। तो एक लाख का माल मैंने कितने में लिया, पचास हज़ार, मेरा मुनाफा कितना, पचास हज़ार, तो पचास हज़ार रुपये क्या, perquisite value of sale. Are you clear on this? बस हो गया, यही है, यही है अपना topic number three. Topic number three में गौर से इधर मेरे को बोर्ड पे ताको, दो अलग अलग परक्विजिट है। एक है परक्विजिट वैल्यू ऑफ यूज, मैं खरीदा नहीं हूँ, केवल इस्तेमाल के लिए मिला है, और दूसरा है परक्विजिट वैल्यू ऑफ सेल, वो अलग है, ठीक है। आ, कभी कभी तो ये लोग सिर्फ तुमको सम्स में यूज का निकालने बोलेंगे, कभी कभी सेल का निकालने बोलेंगे, कभी कभी दोनों का मिक्स निकालने बोलेंगे, तो तुमको वैसा निकालना पड़ेगा। Are we okay with this? अच्छा, पता है सारी मेहनत कहाँ होने जा रही है? देखो सर, यूज वाले में तो मेहनत नहीं है, यूज वाला तो सर लल्लू है, कंप्यूटर यूज करने दिया है तो जीरो, गाड़ी दिया है तो अगला पेज, बाकी असेट दिया है तो I know it, ten खरीदे हुए का टेन परसेंट ऑफ कॉस्ट और हायर चार्जेस। मेहनत पता है कहाँ है? यहाँ है। यहाँ कोई एग्जम्पशन नहीं है, यहाँ लैपटॉप में भी एग्जम्पशन नहीं है, गाड़ी में भी एग्जम्पशन नहीं है और अदर फर्नीचर में भी एग्जम्पशन नहीं है, यहाँ कोई एग्जम्पशन नहीं। तो यहाँ हर बार कैलकुलेट करना पड़ेगा। अच्छा, कैलकुलेट करने में भी बड़ा संताप है। कैसे? वो डब्ल्यू डी वी वो लोग देंगे नहीं, आप निकालो। वो डब्ल्यू डी वी वो लोग सम्स में लिख के देंगे नहीं, वो आप निकालो। वो लोग आपको दे देंगे कॉस्ट। अब आपको डेप्रिसिएशन कैलकुलेट करके माइनस करना पड़ेगा और डब्ल्यू डी वी निकालना पड़ेगा। और डेप्रिसिएशन निकालने का जो इसका फंडा है वो भी तीनों असेट में अलग अलग है। लैपटॉप कंप्यूटर पे डेप्रिसिएशन का रेट है पचास परसेंट, कितना? पचास परसेंट। गाड़ी पे कितना है? बीस परसेंट। अदर फर्नीचर वगैरह पे कितना है? दस परसेंट। तो तीन अलग अलग डेप्रिसिएशन का रेट है। सर डेप्रिसिएशन का मेथड भी अलग है। कंप्यूटर के लिए पचास percent depreciation W D V, motor car के लिए डेप्रिसिएशन बीस percent W D V, other furniture के लिए ten percent straight line method. समझे क्या? तो यहाँ पे बड़ा मेहनत होता है। डब्ल्यू डी वी ये देते नहीं है, आप निकालो बैठ के डेप्रिसिएशन कैलकुलेट करके माइनस वाइनस कर लो, निकालो ये W D V minus sale proceed, that is the perquisite value. Are you clear on this? Good. सबसे पहले कौन है हमारे सामने? हेलो, सबसे पहले कौन सा हमारे सामने? यूज। यूज का तो सर इजी होता है, एकदम इजी। मार्क वार्क मत करना ज़्यादा, सड़ाना मत, अभी तुम लोग हाथ मत लगाना इसको, ठीक है। कंप्यूटर का नील, मार्क मत मार्क करो, मत मार्क करो, ठीक है। आ, Motor Car का लेटर अगले पेज में आएगा, मत लिखो। बाकी असेट्स का खरीदा हुआ है तो, भाड़े का है तो, परक्विजिट वैल्यू जो निकालोगे बारह महीने का निकालोगे कि जितना महीना यूज किया उतने का। हाईलाइटर।
ठीक है। यहाँ पे एक स्टूडेंट का डाउट आ सकता है, सर मान लो साढ़े चार महीना यूज़ किया है, कितना? साढ़े चार महीना यूज़ किया, तो चार महीने का लेंगे कि पाँच महीने का लेंगे? अब देखो इतनी छोटी छोटी बातें जो तुम पूछ रहे हो ना, वो उन्होंने भी नहीं सोचा था जब उन्होंने बनाया था ये, ठीक है। जो जो बनाने वाले हैं कानून, मैं तो वही पढ़ा रहा हूँ, उनको भी नहीं पता था कि स्टूडेंट्स का आने वाले समय में ऐसा ऐसा डाउट मैन्युफैक्चर होगा कि साढ़े चार महीने में क्या करें, चार महीना ले कि पाँच महीना करें, तो इसका कोई क्लियर आंसर नहीं है, ठीक है। तुम वहाँ पे चार महीना भी ले सकते हो, पाँच महीना भी ले सकते हो, या फिर एग्जैक्ट साढ़े चार महीने का निकाल के भी ले सकते हो। क्लियर है ये? यहाँ पे बहस हो सकता है, वो निकालेगा चार महीने का, वो निकालेगा पाँच महीने का, वो निकालेगी साढ़े चार महीने का, सब सही है, because कानून में कुछ बोला हुआ नहीं है। Are you okay with this? तो कई बार क्या होता है ना, स्टूडेंट का दिमाग जो होता है वो बहुत सारी फालतू चीज़ों में जाता है, पर उनका कोई जवाब नहीं होता और वो आता भी नहीं एग्जाम में। एग्जाम में जितने भी सम आएंगे वहाँ परफेक्ट रहेगा, या तो चार या पाँच, they will not give you साढ़े चार, क्योंकि उसके ऊपर कानून में कुछ लिखा हुआ नहीं है। लेकिन अगर कानून में लोग लिख दिए होते ना तो एग्जाम में सम साढ़े चार का आता। तो एग्जाम में जो सम बनता है वो भी कानून के हिसाब से बनता है, ठीक है, हमारे हिसाब से नहीं। तो यहाँ पे ऐसा नहीं बोला है कि भाई आपको साढ़े चार लेना है कि क्या लेना है, तो वो लोग एग्जैक्ट या तो चार देंगे या एग्जैक्ट पाँच देंगे, बीच का फिगर आपको देंगे नहीं, ठीक है ना। नेक्स्ट सर सारी मेहनत कहाँ है? सेल वाले में है, वहाँ पे डब्ल्यू डी वी निकालना पड़ेगा, हाईलाइट, ठीक है। इन्होंने बोला जितना आपको मुनाफा हुआ, डिस्काउंट हुआ, वही आपकी परक्विजिट है। तीन तरह के असेट्स हैं। पहला असेट कौन सा है? Highlight, computer and electronic items, ठीक है, computer and any type of electronic item. Depreciation का रेट कितना होगा? Fifty percent. कौन सा मेथड होगा? W D V. Next, motor car, अगर आपको Motor Car आप खरीद रहे हो कंपनी से सस्ते में, तो डेप्रिसिएशन का रेट क्या होगा? Twenty percent. कौन सा मेथड? W D V. इन दोनों को छोड़ के कोई अदर असेट्स है तो, जैसे फर्नीचर या बाइक, हाँ बाइक को अलग लिया है, नहीं यहाँ पे अलग कर दिया, ठीक है, यहाँ पे अलग कर दिया है। तो अदर असेट्स अगर आप ले रहे हो, अदर असेट्स मतलब फर्नीचर एंड बाइक वगैरह, ठीक है, कितना रेट, कौन सा? S L M, straight line method.
इनफैक्ट इलेक्ट्रॉनिक आइटम सारे ऊपर हैं, तो वो जो टीवी, फ्रिज, बिजली वगैरह से चलने वाला सब ऊपर आ गया। हाँ, एसी क्या फूक मार के चलता है क्या? <laughs> क्लियर है? ठीक है, पर उतना तुमको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। ज़्यादातर वो लोग तीन शब्द लिख के देते हैं एग्जाम में, कंप्यूटर, कार, फर्नीचर। ठीक है, तुमको इतना घबराना नहीं है, वो तुमको मोटा मोटा आइटम पकड़ाएंगे, कंप्यूटर, कार, फर्नीचर। ठीक है, तो रेट क्या है सर? पचास, बीस, दस। मेथड कौन सा है? W D V, W D V, S L M. अच्छा, यहाँ पर तुम्हारी लाइफ बहुत आसान होने वाली है। क्यों? देखो, नॉर्मली अकाउंट्स में जब तुम डेप्रिसिएशन निकालते हो तो बड़ी मेहनत होती है, डेट टू डेट, इस तारीख को खरीदा था, इस तारीख को बेचा, तो एग्जैक्ट जितना पीरियड उतना। यहाँ वो ड्रामा नहीं किया, यहाँ बड़ा ईजी है। बोला अगर किसी असेट को कंपनी ने ढाई साल पहले खरीदा था तो हम दो ही साल का लेंगे, हमेशा लोअर। कितने का डिप्रिसिएशन लेंगे? दो साल का। कंपनी ने कोई असेट साढ़े तीन साल पहले खरीदा था तो आप डिप्रिसिएशन कितना का दोगे? तीन, लोअर, हमेशा लोअर राउंडिंग ऑफ करोगे। ठीक है, you have to charge depreciation for completed year of usage. तो कंपनी ने कोई एसेट खरीदा था दो साल ग्यारह महीने पहले, ठीक है, इधर कंप्लीटेड ईयर, जैसे कंपनी ने कोई एसेट खरीदा था दो साल ग्यारह महीने पहले, वो अब आप खरीद रहे हो, तो डेप्रिसिएशन राउंड ऑफ करोगे तो तीन साल, पर नहीं, आपको नीचे लेना है, लोअर। कंप्लीटेड कितना है? दो साल ना, दो साल ग्यारह महीना, कंप्लीट कितना है? दो ही साल, तो दो साल का डिप्रिसिएशन होगा। ठीक है, कोई दिक्कत? हाँ, तो फिर जीरो। इसने बोला सर कंपनी ने छः महीना पहले एक एसेट खरीदा था और छः महीने में ही मैंने भी खरीद लिया उसको, तो छः महीना मतलब कंप्लीटेड ईयर कितना है? जीरो। ठीक है, यहाँ तक क्लियर है? ये बात जो यहाँ लिखी है तुम्हारे लिए तो अच्छी है कि तुम्हारा लाइफ तो ईजी हो गया। सर अगर सॉल्व होके दो डेट्स के बीच में आ रहा है टू ईयर इलेवन मंथ्स, तो अपने को टू ईयर लेना, कैलकुलेशन ईजी है, तुम तो खुश हो गए, एम्प्लॉय रोएगा क्योंकि डेप्रिसिएशन कम हो रहा है, डेप्रिसिएशन कम होगा तो डब्ल्यू डी वी ज़्यादा आएगा, तो डिस्काउंट और ज़्यादा हो गया ना, तो एम्प्लॉय के लिए गुड न्यूज़ नहीं है, it's a bad news for the employee. Okay, it's a good news for us कि अपना कैलकुलेशन तो ईजी हो जाता है, लेकिन बैड न्यूज़ फॉर एम्प्लॉय कि उसको डेप्रिसिएशन कम देना पड़े, यानी डब्ल्यू डी वी ज़्यादा आएगा तो वैल्यू ज़्यादा निकल के आएगा। Are we clear on this? ठीक है। अच्छा, यहाँ पर आपको कैलेंडर ईयर से मतलब नहीं है, यहाँ पे आपको फाइनेंशियल ईयर से मतलब नहीं है। They will give you a date, question में एक डेट लिखा रहेगा, ये डेट को कंपनी ने परचेस किया था, एंड ये डेट को कंपनी से एम्प्लॉय ने परचेज किया, ठीक है। तो इन दोनों डेट के बीच में एग्जैक्ट डिफरेंस निकालना, वो रफ में निकाल लेना, दो साल समथिंग समथिंग, तो समथिंग से तो मतलब है ही नहीं, आंसर है दो साल। तीन साल समथिंग समथिंग, समथिंग से मेरे को मतलब नहीं, आंसर है तीन साल। वेरी इजी, ठीक है। Note, completed year is calculated from date to date, मतलब आपको फाइनेंशियल ईयर अप्रैल मार्च से मतलब नहीं है, कंपनी ने जिस दिन खरीदा और जिस दिन तुमने कंपनी से खरीदा उसके बीच में गैप निकालो और लोअर राउंडिंग ऑफ कर दो। क्लियर है? Let's do it now sir. पहला क्वेश्चन हमारे सामने आ रहा है एम्प्लॉ पर यार जोड़ से। अच्छा hold, employer purchases a computer, employee नहीं एम्प्लॉयर, एम्प्लॉयर ने कंप्यूटर खरीदा है। अगर ये कंप्यूटर एम्प्लॉय को यूज करने के लिए दें तो वैल्यू कितनी होगी? जीरो। लेकिन अगर एम्प्लॉय को बेच दें तो परक्विजिट कितना होगा sir? W D V minus sale proceed. ठीक, पढ़ते हैं। तो एम्प्लॉयर ने चार लाख रुपए का कंप्यूटर खरीदा था, पता नहीं बड़ा कंप्यूटर होगा कुछ, चार लाख का। कब खरीदा था? परचेज डेट है पंद्रह सितंबर दो हज़ार उन्नीस, एंड उसको बेच दिया एम्प्लॉय को, sold to the employee for rupees बाईस हजार। On which date? सबसे पहला काम गैप निकालो, पंद्रह सितंबर से बारह सितंबर। सर तीन दिन और होता तो तीन साल हो जाता है ना। देखो इसके लिए अपने को कोई कैलकुलेटर नहीं चाहिए भाई, कॉमन सेंस है एकदम। वो देखो दो हज़ार उन्नीस दो हज़ार बाईस, तो कायदे से तीन साल हो रहा है बस। अगर यहाँ पे पंद्रह सितंबर लिख देते वो लोग बारह के बदले तो तीन साल कंप्लीट हो जाता, पर तीन दिन पहले तो कितना हो गया, दो साल ग्यारह महीना सत्ताईस दिन। अल्टीमेटली कंप्लीटेड ईयर कितना है? दो। तो डेप्रिसिएशन कितने साल का दोगे? दो साल का सर। ठीक है। डेट्स में ना बहुत सारे स्टूडेंट को दिक्कत होती है, वो डेट्स इमेजिन नहीं कर पाते जल्दी से। मैं तुमको एक चीज़ बता देता हूँ जो मुझे हेल्प किया। एक तो प्रैक्टिस है, प्रैक्टिस से अपने आप हो जाता है। प्रैक्टिस का मतलब जब भी डेट्स आए तो उसको इमेजिन करना चालू करो, तब धीरे धीरे वो आदत हो जाएगी। और दूसरा, नंबर में मत इमेजिन करो, मंथ में इमेजिन करो। जैसे वहाँ लिखा है पंद्रह नौ उन्नीस, यहाँ क्या लिखा है? पंद्रह नौ उन्नीस। ये इमेजिन करना मुश्किल है, तुरंत मन में बोलो नौ कौन सा महीना होता है? सितंबर, सितंबर उन्नीस, ठीक है। और वापस से बेचा कब? सितंबर बाईस में, बारह नौ सितंबर बाईस, तो सितंबर उन्नीस से सितंबर बाईस, उन्नीस से बाईस, तीन साल हो गए। लेकिन सर वो डेट में थोड़ा तीन दिन पीछे हो गया, पंद्रह सितंबर खरीदा था, बेचा बारह को है, तीन दिन पहले ना, समझ रहे हो? तो तीन साल कंप्लीट होने नहीं दिया, तो मतलब कितना साल हुआ? दो साल। तो धीरे धीरे तुमसे फास्ट होने लग जाएगा। ओके, अभी आपको दो साल का डिप्रेशन देना है। एसेट कौन सा है सर? कंप्यूटर पे क्या रेट चलता है? मेथड बोलो। तो चार लाख पे दो बार डिप्रिसिएशन देना है दो साल का। चार लाख पे पहले फिफ्टी परसेंट डिप्रिसिएशन दे दो, दो लाख, कितना बचा? दो लाख। फिर उस पर और एक बार फिफ्टी परसेंट दे दो, एक लाख, तो बचा कितना? एक लाख। तो डब्ल्यू डी वी कितना? एक लाख। एक लाख का डब्ल्यू डी वी बेचा कितना मैं? बाईस हजार। बेनिफिट बोलो seventy eight thousand, that's the perquisite value. Sir exam में इतना लंबा लिख के करेंगे ना रे, एकदम फास्ट मैं दिखा रहा हूँ। हो गया लिखना, हो गया सबका भी। देखो तुम एग्जाम में कैसे करोगे इसको, एग्जाम में बस इतना लिख के आना है, इतना तुमको टेबल बनाने की ज़रूरत नहीं है। अरे this will be a part of a big sums where you already have to write so much, you don't have time. Exam में एकदम शॉर्ट में लिखना है, एग्जाम में से ज़्यादा वो परफेक्शन में इसमें जाने की ज़रूरत नहीं, ये एक छोटा सा नोट रहेगा और कुछ नहीं। सही है सर, बढ़े आगे हम लोग। ये ठीक है यहाँ तक। क्वेश्चन नंबर पंद्रह।
ओके, बात करूं मैं, एम्प्लॉयर परचेजेस अ कार, इस बार कार है, कार पे बेचने का डिप्रिसिएशन कितना होता है? Twenty percent. Method कौन सा होता है? पाँच लाख की गाड़ी थी, खरीदने का डेट दिया हुआ है, and the same is sold to the employee for पैंतीस हजार ऑन this date. दो हज़ार बीस से दो हज़ार बाईस, दो साल हुआ है, लेकिन सर अगर मैं डेट्स देखूं तो वो दिसंबर बीस में ख़रीदा था, है ना, पंद्रह दिसंबर बीस, और बेचा कब है? नवंबर बाईस, तो एक्चुअली दो साल से थोड़ा कम है, तो ईयर कितना होगा? तो आपको एक ही साल का डिप्रिसिएशन देना है, which is very easy no. तो पाँच लाख की गाड़ी है, एक ही बार डिप्रिसिएशन देना है, पाँच लाख पे ट्वेंटी परसेंट, एक लाख माइनस करो, बचा कितना? चार लाख। चार लाख की गाड़ी है, है ना, डब्ल्यू डी वी, बेचा कितने में? पैंतीस हजार, तो चार लाख की गाड़ी पैंतीस में, तीन लाख पैंसठ हजार का परक्विजिट वैल्यू। डन है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कोई दिक्कत तो नहीं है यहाँ पे, हो गया? Next question sir, a computer costing एक लाख रुपया is kept by the employer at the home of the employee for his use, मतलब बेचा नहीं है, केवल घर पे यूज करने के लिए कंप्यूटर दिया है, तो कंप्यूटर के यूज का परक्विजिट वैल्यू क्या होता है? जीरो। ठीक है। नेक्स्ट, अ फर्नीचर कॉस्टिंग एक लाख रुपया is given to the employee for use on first September उन्नीस टू इकतीस मार्च तेईस। हेलो, आप कौन से साल का सॉल्व कर रहे हो? तो आपको बाईस तेईस से मतलब है ना, आप पेट के तीन साल का प्रोविजन तो निकालोगे नहीं, आपको खाली बाईस तेईस का निकालना है। बाईस तेईस चालू कब होता है? फर्स्ट अप्रैल बाईस। क्या फर्स्ट अप्रैल बाईस को आपके हाथ में था? हाँ सर, उन्नीस में मिल गया था, दो हज़ार उन्नीस में मिल गया था, तो फर्स्ट अप्रैल बाईस को मेरे पास ही था। और कब तक मिला? इकतीस मार्च तेईस, मतलब पूरा लास्ट तक, तो पूरा एक साल का परक्विजिट निकलेगा कि नहीं?
है ना, पूरे एक साल का निकलेगा। मेरे को तो सिर्फ बाईस तेईस का निकालना है ना। स्टूडेंट का गलती क्या होगा, वो तीन साल का परक्विजिट निकाल देगा। अरे आपको तो सिर्फ इस ईयर का निकालना है, तो इस ईयर पूरे महीने आपके पास था बारह महीने, तो बारह महीने का निकाल दो, वेरी सिंपल। कितने का फर्नीचर है? एक लाख, एक लाख का दस परसेंट दस हजार। ट्वेल्व बाई ट्वेल्व केवल तुम्हारे लिए दिखाने के लिए कि हम लोग बारह महीने का ले रहे हैं, ट्वेल्व बाई ट्वेल्व लिखने की ज़रूरत नहीं है। दो हज़ार उन्नीस में बॉस ने आपको फर्नीचर दिया था जो आज तक आप यूज़ कर रहे हो, तो इस साल का परक्विजिट कितना है? एक लाख का दस परसेंट दस हज़ार, ठीक है। लास्ट सम अठारह नंबर बहुत अच्छा है, इसमें दोनों होगा, यूज प्लस सेल, ठीक है। एक बार रुको, मैं एक चीज़ बोलना चाहता हूँ इसके ऊपर। इस सम्स में क्या होने जा रहा है तुम पहले से सुन लो तो तुमको डाउट नहीं आएंगे, ठीक है। थोड़ा सा आप स्लो डाउन करेंगे। ये सम्स कराने के बाद I will give you a break, ताकि फिर हम लोग नया चालू करेंगे Motor Car. लेकिन इसको थोड़ा सा इत्मीनान से करना, वरना मिस्टेक होगा। कुछ स्टूडेंट्स होता है, जैसे मैं बोला ना, स्टूडेंट लोग का क्या होता है, जब वो लोग सम्स कर रहे होते हैं तो वो लाइन बाय लाइन तोड़ तोड़ के इतना करते हैं ना कि उनको पूरा बड़ा पिक्चर देखना बंद हो जाता है। एक स्टूडेंट का एक डाउट आया था मेरे पास और मैं एकदम चौंक गया था, यार ये कहाँ से पैदा किया। बड़ा फंडामेंटल डाउट था उसका, वो पूरी पिक्चर तो देख नहीं रहा है, मैथ्स करते करते वो मैथ्स में खो गया। उसने बोला कि सर कंपनी ने फर्नीचर दिया था चार महीने यूज़ के लिए और फिर फिर तो उसने खरीद लिया, तो जब हम लोग परक्विजिट वैल्यू ऑफ यूज़ निकाल रहे हैं तो ten percent of the cost of furniture into four by twelve कर रहे हैं, इंटू फोर बाई ट्वेल्व चार महीना यूज। तो सर जब आप सेल का परक्विजिट निकाल रहे हो W D U minus sale proceed, तो उसमें भी आपको करना चाहिए इंटू एट बाई ट्वेल्व। समझ में आ रहा हुआ क्या उस बेचारे के साथ? यहां फोर बाई ट्वेल्व किया तो वहां बचा हुआ करो एट बाई ट्वेल्व। सेल महीने का होता है कि परमानेंट होता है? सेल तो परमानेंट है, सेल आठ महीने की चीज है क्या? वो चीज अलग है, वो मंथली वाली कैलकुलेशन होगी नहीं वहां पे। Sale is a permanent thing, no, the discount that I am getting is permanent, it's not monthly into eight by twelve. ऐसा डाउट पैदा किया था उसने। तो समझ रहे हो कहाँ जा सकता है इंसान का दिमाग, क्योंकि एक लेवल के बाद क्या होता है, बड़ी पिक्चर दिखनी बंद हो जाती है, फिर हम लोग मोमेंट टू मोमेंट एक एक सम करने लग जाते हैं, तब वहां पे क्या होता है, तुम गजनी बन गए हो। You know that film no, वो हो जाता है। और ये सच है, ये होता है, ये मेरे साथ भी हुआ है। वो ये ऐसा नहीं कि वो स्टूडेंट को अचानक से ऐसा कुछ गड़बड़ हो गया, ऐसा मेरे साथ भी होता था। क्लास में जब सम्स हो रहा है तो वो एक एक करने में इतने खो गए हैं कि बड़ा पिक्चर तो समझ में नहीं आ रहा है, और तब वहां पे ये सब सिली मिस्टेक्स की हरकतें स्टार्ट हो जाती है। तो take time, whenever you feel that you are lost, you slow down, you take time and then you do it, उससे काम अच्छा होगा, ठीक है। इस तरह के गड़बड़ जगह में नहीं घुसोगे। सेल एक परमानेंट चीज़ है, वहाँ मंथली नहीं हो सकता इंटू एट बाई ट्वेल्व। पढ़ते हैं आओ sir. Employer purchases a furniture for दो लाख, तो खरीदा हुआ फर्नीचर तो टेन परसेंट ऑफ कॉस्ट है ना, ऑन दो हज़ार उन्नीस and the given to the employee for use. तो दो हज़ार उन्नीस में ही खरीद कर उन्होंने तुमको दे दिया था यूज करने के लिए, तो यानी फर्स्ट अप्रैल बाईस को भी तो वो तुम्हारे हाथ में है, है ना। Subsequently it was sold to the employee for बारह हजार ऑन वन एट दो हजार बाईस। तो तुमने कब खरीदा बॉस से? फर्स्ट अगस्त बाईस को। तो फर्स्ट अप्रैल बाईस से लेके फर्स्ट अगस्त बाईस तक तुम यूज कर रहे थे फोकट में, तो यूज का तो एक परक्विजिट वैल्यू होता है कि नहीं होता है? होता है। फर्नीचर है, कंप्यूटर नहीं है, ठीक है, फर्नीचर है ना, कंप्यूटर नहीं है। कंप्यूटर बोलता तो जीरो, फर्नीचर है। तो फर्स्ट अप्रैल बाईस से लेके फर्स्ट अगस्त बाईस तक आप यूज कर रहे हो, उसका परक्विजिट निकलेगा। अप्रैल, मई, जून, जुलाई, चार महीना। अगस्त में तो आपने खरीद ही लिया फर्स्ट को। क्या फिर से मैं बताना चाहूँगा, दो हज़ार उन्नीस में उन्होंने खरीदा, हमको दे दिया यूज़ करने, तो मेरे लिए तो सब कुछ प्रीवियस ईयर बाईस तेईस ही है ना, है ना। तो हम तो फर्स्ट अप्रैल बाईस की बात करेंगे, तो फर्स्ट अप्रैल बाईस को मेरे हाथ में है, तो फर्स्ट अप्रैल बाईस से लेके फर्स्ट अगस्त बाईस तक चार महीने होते हैं, तो चार महीने का यूज़ का परक्विजिट निकलेगा। टेन परसेंट ऑफ दो लाख इंटू फोर बाई ट्वेल्व। अब यूज़ तो तुम दो हज़ार उन्नीस से कर रहे हो, तो सर उन्नीस बीस, बीस इक्कीस वो सब का तो तुम पिछले सालों में Tax दे चुके ना, उसका तुमको अभी क्या मतलब है, है ना। जो पहले के ईयर है उन्नीस बीस, बीस इक्कीस, इक्कीस बाईस, उसका तो आप Tax दे चुके होगे, वो हटाइए, आपको तो बाईस तेईस से मतलब है खाली। अब खरीद रहे हो तो खरीदने के लिए तो W D V minus sale proceed होगा, तो डब्ल्यू डी वी में फर्नीचर के केस में क्या रेट चलता है सर? फर्नीचर के लिए होता है अच्छा, डेप्रिसिएशन कितने साल का देंगे, डेट्स देखो। फर्स्ट मई उन्नीस को खरीदा था, बोर्ड पे देखो, फर्स्ट मई उन्नीस को खरीदा था और फर्स्ट अगस्त बाईस को कितना हो गया? सिली मिस्टेक्स चालू हो रहे हैं। मैं बोल रहा था ना डेट्स इमेजिन करने में गलती होती है, मेरे को पता है, ये सब मैं भोग के आया हूँ ना यहाँ पे, ऐसे थोड़ा यहाँ अवतार लेके प्रकट हो गया हूँ, सब झेल के आया हूँ, मेरे को मालूम है डेट्स इमेजिन करने में गलती होता है। फर्स्ट मई उन्नीस और अभी चल रहा है फर्स्ट अगस्त बाईस, तो ये एक्चुअली तीन साल तीन महीना है, तीन साल तीन महीना है, तो कंप्लीटेड ईयर कितना है? तो आपको तीन साल का डिप्रिसिएशन देना है कि नहीं देना है? सर बहुत सिंपल है, क्योंकि ten percent straight line method है, डब्ल्यू डी वी में माथा पच्ची होता है, स्ट्रेट लाइन में तो होता नहीं है। एक बार निकालोगे तीन बार मल्टीप्लाई करोगे। फर्नीचर कितने का था? दो लाख, दो लाख का टेन परसेंट बीस हजार, तो तीन बार तो बीस हजार बीस हजार बीस हजार साठ हजार, तो दो लाख में से साठ हजार गया, कितना बचा? एक लाख चालीस हजार। और आपने कितने में खरीदा है भाई? बारह हजार, तो डब्ल्यू डी वी एक लाख चालीस हजार और कितने में ले रहे हो? बारह हजार में, तो एक लाख अट्ठाईस हजार is your perquisite value. Original cost कितना है? दो lakh, depreciation ten percent, straight line three years, साठ हजार। तो यूज चार महीने का परक्विजिट वैल्यू कितना आया? सिक्स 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 सेवन, ठीक है। और फिर सेल का कितना आया? एक लाख अट्ठाईस हजार। तो टोटल ऐड कर दो सर।
That's the total perquisite value. Clear है? कोई भी डाउट है इस पर? पहले चार महीने यूज किए उसका वैल्यू, फिर सेल किए तो सेल में इंटू एट बाई ट्वेल्व नहीं होता, W D minus sale proceed, तो वो आ रहा है अपना एक लाख अट्ठाईस हज़ार, जोड़ के आ गया एक लाख चौंतीस हज़ार। ठीक है, ये क्लियर है ना सबको? ओके, तो ये अपना खत्म होता है। अब ब्रेक होगा और ब्रेक के बाद मैं एकदम नया टॉपिक चालू करूंगा, motor car perquisite, very interesting. ठीक है, ब्रेक। ओके, कंटिन्यू कर रहे हैं। अब हम लोग एक नए परक्विजिट में जा रहे हैं जिसका नाम है motor car. Motor car sale नहीं, Motor Car सर सेल तो अभी पढ़ के आए ना Motor Car का, सेल में तो ट्वेंटी परसेंट डिप्रिसिएशन देना है डब्ल्यू डी बी मेथड और W D minus sale proceed, तो ये तो यूज वाला है और ये बड़ा कॉमन है। दो सबसे फेवरेट Perquisites एग्जाम में भी और मेरे भी, एक है घर और एक है गाड़ी। ठीक है, बड़ा जबरदस्त परक्विजिट है, इसमें तुम विश्वास नहीं करोगे, इन्होंने जो वैल्यू निकाली है परक्विजिट की वो इतनी कम है, कोई लिमिट नहीं है। आज के दिन गाड़ियों का जो कॉस्ट है बहुत भाग चुका है ऊपर। गाड़ी के साथ मुख्य तौर पे तीन प्रकार के खर्चे कनेक्टेड होते हैं। एक, cost of the car itself, गाड़ी खरीदना, गाड़ी महंगी हो गई है, ठीक है, और तुम लोग जानते नहीं हो शायद, कार में आपको जी एस टी का क्रेडिट नहीं मिलता। ठीक है, जैसे कार में जी एस टी बहुत ज़्यादा होता है। अगर तुम आज सपोज सौ रुपए की गाड़ी, एक बार सौ रुपये बोल रहा हूँ मतलब ऐसे <laughs> दस लाख रुपए की गाड़ी अगर तुम आज खरीदते हो सपोज, तो उसमें तुम चार लाख रुपए के आसपास उसमें जी एस टी है। ठीक है, गाड़ी पे भयंकर जी एस टी होता है, अट्ठाईस परसेंट तो जी एस टी है, चौदह चौदह सी G S T S G S T, और इसके अलावा बीस परसेंट के आसपास एक सेस होता है, जी एस टी कॉम्पनसेशन cess बोल के, तो वो भी जोड़ देते हैं। तो गाड़ी में दस लाख की गाड़ी में चार लाख तो सर Tax है, पर क्या आपको उसका I T C मिलेगा? नहीं मिलेगा। गाड़ियों का I T C सिर्फ ट्रांसपोर्टर्स को मिलता है। किसको मिलता है? ट्रांसपोर्टर्स को, हम जैसों को नहीं मिलने वाला। ठीक है, तो एक तो गाड़ी का कॉस्ट बहुत महंगा हो गया है, कोविड के बाद से बहुत ज़्यादा महंगा हो गया है। ठीक है, सेकंड, गाड़ी में ड्राइवर का कॉस्ट भी तो होता है। सेल्फ ड्राइव कर रहे हो तो नहीं लगेगा, पर ड्राइवर है तो कॉस्ट लगेगा। थर्ड थर्ड एक्सपेंस है आर एम सी। क्या बोला मैंने? R M C, running and maintenance charges. Running and maintenance charges. Running and maintenance charges में क्या क्या आता है सर? पेट्रोल का खर्चा या डीजल का खर्चा, कार वॉशिंग का खर्चा। गाड़ियां बहुत जल्दी गंदी होती है, मतलब तुम गाड़ी को एक दिन भी अगर बाहर छोड़ दोगे तो पूरा वो धूल से सन जाता है, तो कार वॉशिंग का एक्सपेंस होता है। इसके अलावा गाड़ी में बीच बीच में सर्विसिंग कराना पड़ता है, हर छः छः महीने में कार का आपको सर्विस सेंटर में देके सर्विसिंग कराना पड़ता है, वो खर्चा होता है। फिर अगर रास्ते में कहीं ठुक फुक गया तो वो तो एक्स्ट्रा खर्चा है। कार का Insurance कराना कंपलसरी होता है, उसका खर्चा है। तो इन सबको मिला के हम लोग बोलते हैं R M C, running and maintenance charges. तो गाड़ियों के कितने खर्चे हैं सर? तीन। Number one, cost of the car.
number two driver and number three R M C. ठीक है, अब गाड़ी को लेकर इनका फिलॉसफी एकदम क्लियर है, ध्यान से सुनना। फिलॉसफी क्या है? Very simple. अगर गाड़ी आपको मिली है फुल्ली ऑफिशियल पर्पस के लिए, किसके लिए? फुल्ली ऑफिशियल पर्पस के लिए, तो परक्विजिट कितना होगा? याद है ना, ऑफिस पर्पस जीरो, तो ये तो अच्छी बात है। अगर गाड़ी मिली है आपको फुल्ली पर्सनल पर्पस के लिए, फुल्ली पर्सनल के लिए, तब फॉर्मूला वही रहेगा जो हम लोग सीख के आए हैं। कॉस्ट ऑफ the car का टेन परसेंट, एसेट के कॉस्ट का ten percent plus driver salary plus R M C, तो that will be the perquisite value. तो ये बहुत ज्यादा निकल के आएगा। ठीक है, सबसे बेस्ट है गाड़ी आपको मिली है for partly official partly personal. क्या बोला मैंने? Partly official and partly personal, तब परक्विजिट वैल्यू का इनका फॉर्मूला है और जिससे अमाउंट बहुत ही कम निकल के आएगा। क्लियर है? तो सबसे बेस्ट सिनेरियो कौन सा है? पॉप। क्या बोला मैंने? पॉप। मैंने जो चार्ट बना रखे हैं नीचे, तीन चार्ट्स हैं, ये बहुत हेल्प करेगा तुमको, इससे पूरा परमानेंट परफेक्ट याद हो जाएगा। सबसे बेस्ट कौन सा है सर? पॉप। पॉप का फुल फॉर्म बोलो, partly official and partly personal. जब दोनों के लिए यूज करते हो तो इनका परक्विजिट का जो वैल्यू है बहुत कम हो जाता है and that is best for the employee. ठीक है सर, सबसे खराब कौन सा है? Fully personal. इसमें एक्चुअल खर्चा आ जाएगा पूरा, गाड़ी का टेन परसेंट, ड्राइवर की एक्चुअल सैलरी, रनिंग मेंटेनेंस का एक्चुअल अमाउंट, तो बहुत ज़्यादा होता है वो आज के दिन। अगर कंपनी आपको गाड़ी दे रही है फॉर फुल्ली पर्सनल तो वो बहुत ज़्यादा निकल के आएगा वैल्यू उसका, जो एकदम रियल खर्चा होता है ना गाड़ी का, वो हाथी जैसा वैसा निकल के आ जाएगा। तो ये बैड फॉर एम्प्लॉई है। ठीक है, और सबसे अच्छा तो क्या है, गाड़ी मिला है फॉर प्योरली ऑफिशियल पर्पस, तब परक्विजिट वैल्यू क्या होगा सर? जीरो। एग्जाम में ना ये आएगा ना वो आएगा, एग्जाम में आएगा पॉप। एग्जाम में कौन सा आएगा? पॉप। पढ़ते तो हम लोग तीनों हैं, पर एग्जाम के लिए ज्यादा फेमस कौन सा है? लास्ट वाला, पॉप। ठीक है, ऑफिशियल पर्पस के लिए परक्विजिट वैल्यू कितना है सर? जीरो। फुल्ली पर्सनल में सर सब जोड़ दो, एक्चुअल खर्चा, गाड़ी के कॉस्ट का टेन परसेंट, ड्राइवर का खर्चा, आर एम सी का खर्चा, सब। और पॉप के केस में सर फॉर्मूला बाजी है। ठीक है, अच्छा, एक चीज़ मैं तुमको बताता हूँ, मैंने कल बोला था कि अगर कंपनी आपको आप ब्लाइंड डेफ डम ये सब नहीं हो, ठीक है, और कंपनी आपको ट्रांसपोर्ट अलाउंस दे रही है, ट्रांसपोर्ट मतलब घर से ऑफिस, ऑफिस से घर, तो वो फुल्ली टैक्सेबल होता है, गंदी बात। लेकिन अगर वही कंपनी आपको बस प्रोवाइड कर दे जो सारे एम्प्लॉय को आने जाने के लिए है, घर से ऑफिस, ऑफिस से घर, तो परक्विजिट वैल्यू होता है जीरो। कैसे पता चला? ऐसे पता चला। ये बात बहुत लोग जानते नहीं हैं, ठीक है। इनफैक्ट तुमको ये किसी किताब में लिखा हुआ नहीं मिलेगा। बहुत सारी कंपनियां हैं जो अपने एम्प्लॉय को पिक एंड ड्रॉप की सुविधा देती है। क्या सुविधा? पिक एंड ड्रॉप, आपके घर से आपको उठाएंगे और छोड़ देंगे, ठीक है। तो ये तो पर्सनल माना जाएगा, अरे आपके घर से ऑफिस आना आपकी जिम्मेदारी है, वो कंपनी का काम थोड़ा ना है, पर कंपनी फिर भी दे रही है। तो इस केस में केवल पिक एंड ड्रॉप के लिए कंपनी अगर आपको सुविधा दे रही है, बस, गाड़ी, whatever, that is fully exempt. अब ये बात कई जन जानते नहीं है, इसीलिए मेरे साथ बहस हो जाता है। इसीलिए मैंने क्या किया, सोर्स लिख के दे दिया, मतलब जिसको बहस करना जाके देख लो क्या लिखा, पढ़ो। एक्सप्लेनेशन टू सेक्शन नंबर सत्रह, परक्विजिट का सेक्शन है सत्रह, सब सेक्शन टू क्लॉज थ्री, उसके नीचे एक्सप्लेनेशन है, बेयर एक्ट में जाके देख लो, वहां लिखा हुआ है। क्या लिखा हुआ है पढ़ो, the use of any vehicle provided, any vehicle, bus हो, गाड़ी हो, व्हाटएवर हो, बड़ा वाला गाड़ी होता है इसमें दस जन अट जाते हैं वैसा, provided by employer to employee for journey from his residence to office और ऑफिस टू रेसिडेंस। बहुत सारी कंपनियां ये सुविधा देती हैं, ठीक है, पिक एंड ड्रॉप की। और अच्छा बात है कि नहीं, इससे एम्प्लॉय का जीवन कितना इजी है कि उसको मतलब धक्के खा के पसीने बहा के जाने की ज़रूरत नहीं है। ऊबर ओला में भी कम मुश्किल थोड़ा ना होता है, ऑफिस आवर्स में तो ऊबर ओला मिलता ही नहीं है किसी भी हालत में, ठीक है। तो अगर आपकी कंपनी आपको पिक एंड ड्रॉप की सुविधा दे रही तो बेस्ट है ना sir, it's an exempted perquisite. Transport allowance देती तो टैक्सेबल हो जाता, और ये परक्विजिट की तरह दे रहा है तो fully exempt. That is why I always say perquisites are better than allowances. और बहुत सारी कंपनी ऐसा देती है, ठीक है, बहुत सारी कंपनियां देती है पिक एंड ड्रॉप। जिनका भी ऑफिस दूर में होता है ना, हर कोई नहीं देता पर कुछ कुछ देता है, बेसिकली ऑफशोर कंपनियां देती है, ठीक है, Hong Kong bank, P W C, ये सब ये लोग ये फैसिलिटीज देते हैं।
ये क्लियर है? तो इसको लेके तो डाउट है ही नहीं सर, घर टू ऑफिस के लिए वो एग्जेम्प्टेड है। नेक्स्ट सर, नेक्स्ट वो नीचे है जो हम लोग पढ़ रहे हैं, ठीक है। Now look at this chart sir, there are total three charts. Number one नीचे नंबर टू, अगला पेज में number three. Chart number one में पहले क्लियर कर लो, ऑफिशियल पर्पस के लिए अगर व्हीकल मिला है तो जीरो, फुल्ली पर्सनल मिला है तो सर सब जोड़ देगा, जान निकल जाएगा, पूरा एक्चुअल कॉस्ट आ जाएगा गाड़ी का। गाड़ी का एक्चुअल कॉस्ट मैं बताया तो बहुत बहुत हैवी हो गया आज के दिन गाड़ी अफोर्ड करना, ठीक है। और तीसरा क्या है सर, पॉप, ठीक है। नाउ एक चीज, इन दोनों में से which one is bad for employee? तो यहां पे उन्होंने एक रियायत दिया कि अगर कंपनी आपसे कुछ पैसा रिकवर कर रही है तो वो माइनस कर देंगे। लिखो नीचे माइनस। अगर फुल्ली पर्सनल पर्पस के लिए आपको गाड़ी मिली है तो उसका परक्विजिट बहुत हाई आता है, तो वो लोग बोले अगर आपसे कुछ पैसा रिकवर कर रहे हैं तो माइनस भी कर देंगे। जैसे कंपनी ने बोला कि तुम दो हज़ार रुपये हर महीना दे दिया करो, तो चौबीस हज़ार रुपये माइनस भी कर देंगे। लेकिन सर लास्ट वाला देखो आप, लास्ट वाला क्या है, गुड फॉर एम्प्लॉय, और उसमें बता रहा हूँ पॉप जो होता है ना उसमें इतना कम वैल्यू है, मैं बिलीव नहीं, मतलब तुम लोग, मैं खर्च झेलता हूँ ना, मैं जानता हूँ, इतना कम वैल्यू इन्होंने दिया है कि बोला वहां पे कुछ माइनस करने नहीं देंगे। मतलब पॉप वाले केस में अगर कंपनी तुमसे कुछ ले भी रही है तो माइनस नहीं होगा। This is the only case in entire chapter. In entire chapter कभी भी अगर एम्प्लॉय से हम कुछ रिकवर करते हैं तो माइनस करते हैं, पर केवल वो एक केस है पॉप जहां पर recovery from the employee is not deducted, क्योंकि वो अमाउंट ऑलरेडी बहुत ही कम है, ठीक है। तो पॉप के केस में अगर आपसे कुछ रिकवर किया जा भी रहा है तो वो माइनस नहीं होगा। Are we clear? अब देखो सबसे बेस्ट चीज इस चैप्टर का मैं पढ़ाने जा रहा हूं, सबसे बेस्ट सेकंड चार्ट पॉप के केस में, कौन से केस में? पॉप के केस में परक्विजिट वैल्यू कितना होगा, ठीक है।
ओके सर, बात करें, इधर सुनना मेरे को। पॉप के केस में परक्विजिट वैल्यू कितना होगा? सुनो, मैं तुमको जो तरीका सिखाऊंगा ना अभी याद करने का और सम्स का, वो इतना सिंपल है कि लॉन्ग लाइफ याद रहेगा, भूलोगे नहीं, क्योंकि मैं इन सब चीज़ों में बहुत कष्ट झेल चुका हूँ, ठीक है। तो तुमको वो कष्ट झेलना नहीं पड़ेगा। एकदम सिंपल तरीके से जब भी कोई सम्स पढ़ो तो सबसे पहले देखो कि वो एफ ओ है कि एफ पी है कि पॉप है। एफ ओ मतलब फुल्ली ऑफिशियल, एफ पी मतलब फुल्ली पर्सनल, पॉप मतलब पार्टली ऑफिशियल पार्टली पर्सनल। तो सम्स पढ़ते बगल में लिख दो पॉप, क्लियर हो गया। अच्छा, पॉप के अंदर सर दो केसेस होते हैं, पॉप के अंदर दो केसेस होते हैं। अबे लिखना है तुम लोग को क्या मतलब, ठीक है। ये दो केसेस में सर जो ये लिखे हो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है गाड़ी owned by the company and खर्चा also paid by the company. मतलब गाड़ी भी कंपनी दे रही है आपको और खर्च भी गाड़ी के कंपनी ही दे रही है, तो उसको बोलते हैं एम्प्लॉयर एम्प्लॉयर, ठीक है। और उधर क्या मतलब होगा गेस करो, गाड़ी कंपनी का है पर खर्च एम्प्लॉय दे रहा है, तो परक्विजिट कम होना चाहिए, ये खर्च तो तुम दे रहे हो तो परक्विजिट कम होना चाहिए, ठीक है। अब इधर देखो तो केस कौन सा है, POP and then employer employer, मतलब गाड़ी भी कंपनी भी कंपनी की, खर्च भी कंपनी के, तो परक्विजिट वैल्यू कितना है? दो आंसर है हमारे सामने, अट्ठारह सौ रुपया पर मंथ दिख रहा है क्या बोर्ड पे, चौबीस सौ रुपया पर मंथ दिख रहा है, बोल्ड किया मैंने, देखो अट्ठारह सौ पर मंथ, उधर चौबीस सौ रुपया पर मंथ। एक गाड़ी का खर्च आपको लगता है अट्ठारह सौ रुपया पर मंथ है? तुम लोग कभी घर में बैठ के अपना खुद का अगर डेली का वो आने जाने का कोचिंग का कॉस्ट निकाल लोगे ना, वही ज़्यादा निकल के आ जाएगा, ठीक है, वही बहुत ज़्यादा निकल के आ जाएगा। और यहाँ पे गाड़ी का कॉस्ट प्लस उसका खर्चा कितना बोला इन्होंने, अट्ठारह सौ रुपया पर मंथ या फिर चौबीस सौ रुपया पर मंथ, वो डिपेंड करता है गाड़ी कितनी बड़ी है। गाड़ी को जाना जाता है उसके इंजन कैपेसिटी से। सुनो, कुछ जन होते हैं ना जिनको गाड़ी की भयंकर नॉलेज होती है, ऐसे लोग धरती में वन परसेंट है, जिसमें मेरा ब्रदर आता है विकास, उसको गाड़ी की भयंकर नॉलेज है, मतलब he is crazy about cars, उसको हर गाड़ी का हर चीज़ पता रहता है। रास्ते में हम लोग अगर कहीं जा रहे हैं, कोई गाड़ी दिख जाए वो देख के बता देगा ये गाड़ी इस मॉडल का ये है, ये फलाना ढिमका है। मेरे को उस समय कुछ नहीं पता क्या हुआ है, ठीक है, because मेरा इंटरेस्ट नहीं है। तो कम से कम मैंने उससे इतना तो समझ लिया जितना मैं तुमको समझा सकूं, ठीक है।
जो छोटी गाड़ियां होती है ना, उनका इंजन कैपेसिटी कम होता है, इंजन कैपेसिटी सी सी में नापा जाता है, ठीक है। बड़ी गाड़ियां जो होती है उनका इंजन कैपेसिटी ज़्यादा होता है, वो स्पीड पिकअप ज़्यादा मिलेगा, एक फ़र्क है। जैसे मान लो तुम अगर एक छोटी गाड़ी ले रहे हो, ऑल्टो जानते हो, ऑल्टो ऑल्टो एक सस्ता गाड़ी इंडिया में आता है। ये सब छोटी गाड़ियों को तुम टान नहीं पाओगे, मतलब तुम सोचोगे कि एक सौ बीस पे भगा दे, पुर्जा पुर्जा खुल जाएगा, ठीक है, वो ऐसा है। और बड़ी गाड़ियां जितनी होंगी ना, जैसे फॉर्च्यूनर वगैरह, वो तुम एकदम टान के पूरा गाड़ी को स्पीड से भगा सकते हो हाईवे पे, वो पावर पिकअप एकदम स्मूथ मिलेगा, कोई आवाज़ नहीं, ठीक है। कभी तुमने नोटिस किया है तुम्हारे बगल से ऑटो गुजरा, जोड़ के आवाज़ करते हैं बैं करके, और बड़ी गाड़ी को तुम कितना ही स्पीड टान दो वो आवाज़ नहीं करेगा। That is engine capacity का पावर। ओके, सोलह सौ सी सी तक की जो गाड़ी होती है उसको हम छोटी मानते हैं, सोलह सौ सी सी के ऊपर की गाड़ी को हम बड़ी मानते हैं। इधर देखो, गाड़ी का कैपेसिटी कितना है, लेस देन इक्वल टू सोलह सौ सी सी। सोलह सौ सी सी बोल लो या फिर बोल लो वन पॉइंट सिक्स लीटर, एक ही बात है। कई बार वो लोग एग्जाम में सी सी के बदले लीटर दे देंगे, तो घबराना नहीं, एकदम सिंपल है। सोलह सौ सी सी मतलब वन पॉइंट सिक्स लीटर, और सोलह सौ सी सी के ऊपर की गाड़ी मतलब थोड़ी बढ़िया गाड़ी है, बड़ी गाड़ी है, ठीक है, ओके। तो कंपनी ने जो गाड़ी आपको दी है, अगर वो सोलह सौ सी सी तक का है तो परक्विजिट वैल्यू कितना लेंगे सर, अठारह सौ रुपया पर मंथ। और अगर सोलह सौ सी सी के ऊपर का तो कितना लेंगे, चौबीस सौ रुपया पर मंथ, ठीक है। यहां पर दो खर्चे शामिल हैं, एक तो गाड़ी यूज करने का plus running and maintenance, driver included नहीं है, ठीक है। ये जो अठारह सौ और चौबीस सौ हमने पढ़ा ना, ये अठारह सौ चौबीस सौ किस चीज की वैल्यू है, cost of the car plus R M C. अगर ड्राइवर भी कंपनी दे रही है तो उसके लिए आपको जोड़ना पड़ेगा एक्स्ट्रा नौ सौ रुपया पर मंथ। तो नीचे देखो यहां क्या लिखा है, प्लस। अगर ड्राइवर दे रही है कंपनी तो नौ सौ पर मंथ, खुद गाड़ी चला रहे हो तो नौ सौ मत जोड़ो। भाई ड्राइवर का सैलरी महीने का नौ सौ, तुम सोच लो, मतलब मैं तुमको बता रहा हूं ड्राइवर का मरे हाल में जो सैलरी होगा वो कम से कम भी पंद्रह से बीस हजार होगा। मैं तुमको एकदम मतलब एकदम एकदम नीचे गिर के बात कर रहा हूं तुमसे मैं, ठीक है, इससे इससे नीचे गिर नहीं सकता मैं। पंद्रह से बीस हजार रुपया पर मंथ ड्राइवर की सैलरी होती है, ठीक है। इन्होंने पर मंथ कितने का लिया है बोलो, क्या परक्विजिट वैल्यू है ये देख लो। गाड़ी का तुम जस्ट सोचो यार, गाड़ी का कॉस्ट प्लस गाड़ी का पेट्रोल का खर्चा कितना भयंकर होगा। इन्होंने कितना लिया है भाई, पेट्रोल का भाव अभी चल रहा है एक सौ छह एक सौ दस रुपया पर लीटर ऐसे कुछ। हाँ हाँ, आर एम सी मतलब petrol cost everything given by company, R M C running maintenance में सब आ गया, गाड़ी का सर्विसिंग, गाड़ी का सफाई, गाड़ी का पेट्रोल, गाड़ी का एक्सीडेंट हो गया तो वो सब सब Insurance वगैरह सब कुछ। तो पेट्रोल का खर्चा अठारह सौ पार कर जाएगा एक लीटर। और गाड़ियों का जो माइलेज होता है बहुत गंदा होता है, गाड़ी का माइलेज होता है मुश्किल से छह किलोमीटर पर लीटर।
एक लीटर में छः किलोमीटर गाड़ी चलता है और एक लीटर आता है, एक लीटर पेट्रोल सौ के ऊपर चल रहा है, तुम निकाल लो क्या मैथमेटिक्स है। इन्होंने सिर्फ समूचा कितना लिया है, अट्ठारह सौ पर मंथ। तो एक बार इन्होंने कभी सोच के डिसाइड के डाला था, फिर लोग चेंज करना भूल गए, अमेंडमेंट हुआ ही नहीं इसमें। तो बड़ा अच्छा है ये तो। कंपनी अगर छोटी गाड़ी तुमको देगी विथ ड्राइवर तो कितना होगा, अठारह सौ पर मंथ प्लस नौ सौ पर मंथ। और अगर कंपनी बड़ी गाड़ी दे रही है तो कितना होगा सर, चौबीस सौ पर मंथ प्लस नौ सौ per month. Are we okay with this? Very cheap, very cheap. Okay, इधर आ जाओ। अब नेक्स्ट वाला केस कौन सा है सर? एम्प्लॉयर एम्प्लॉय, मतलब कंपनी की गाड़ी, खर्चे आपके। तो खर्चे आप अगर दे रहे हो तो कंपनी तो सिर्फ गाड़ी दे रहा है, तो परक्विजिट वैल्यू में तो सिर्फ यूज आएगा ना, कॉस्ट ऑफ the car. खर्चे तो आप दे रहे हो तो वो तो परक्विजिट, उसका परक्विजिट तो लेंगे नहीं, खाली गाड़ी जो है गाड़ी की कीमत लोगे, तो इसलिए अमाउंट बहुत कम होगा। तो अमाउंट देखो कितना कम है, छः सौ नौ सौ। अमाउंट कितना कम है, छः सौ। छोटी गाड़ी है छः सौ, बड़ी गाड़ी है नौ सौ, और ड्राइवर का अलग से जोड़ दो नौ सौ पर मंथ, ठीक है। ड्राइवर का हमेशा हर जगह अलग बोला हुआ है, प्लस नौ सौ पर मंथ। तो नौ सौ का टेंशन मत लो, मेन हमको याद कौन सा करना है, ये ऊपर के चार फिगर्स तुम लोग हाईलाइट नहीं करोगे। अठारह सौ, चौबीस सौ, छः सौ, नौ सौ। छोटी गाड़ी है तो अठारह, मतलब एम्प्लॉयर एम्प्लॉयर वाला केस है, मतलब सारा खर्चा बॉस का, तो छोटी गाड़ी अठारह सौ, बड़ी गाड़ी चौबीस सौ। अगर एम्प्लॉयर एम्प्लॉय वाला केस है, मतलब खर्चे आप दे रहे हो, गाड़ी उसकी है, तो छोटी गाड़ी छह सौ, बड़ी गाड़ी नौ सौ। और ड्राइवर अगर है तो प्लस नौ सौ जोड़ दो हर आंसर में। और अगर सेल्फ ड्रिवन है, तुम खुद ड्राइव करते हो, तो फिर नौ सौ नहीं जुड़ेगा ड्राइवर का। आप सेल्फ ड्राइव भी तो कर सकते हो गाड़ी, बॉस गाड़ी तो अपने चला ही सकते हैं यार, इसमें क्या है, है ना। तो वो तो सम्स में बता देगा। अच्छा सम्स में सर नहीं बोला कि ड्राइवर है कि नहीं, तो मानेंगे कि आप खुद चला रहे हो। सम्स में अगर उन्होंने नहीं बोला कि ड्राइवर के बारे में कुछ भी, तो मतलब आप खुद ड्राइव कर रहे हो, तो नौ सौ मत जोड़ना। क्लियर है कि नहीं है ये? थर्ड चार्ट मैं अभी नहीं कराऊंगा, कल कराऊंगा। अभी जो मैंने सेकंड चार्ट पढ़ा है ना, फर्स्ट और सेकंड चार्ट, वो हम लोग पूरा अच्छे से पूरा याद करेंगे, ठीक है। ड्राइवर अगर देता है तो नौ सौ पर मंथ जोड़ो, वरना मत जोड़ो। कुछ नहीं बोलेगा तो मान लेना सेल्फ ड्रिवन, ठीक है। ड्राइवर जल्दी से मिलता नहीं है, वो बड़े अगर कंपनी में कोई ऊंचे लेवल का एम्प्लॉय होगा ना, तब उसको भले ड्राइवर की सुविधा मिले। तुम देखोगे रास्ते में बहुत सारे लोग होते हैं, कंपनी वंपनी से निकलते हैं और ड्राइवर पूरा गाड़ी लेके चला रहा है, तो वो सीनियर लेवल का एम्प्लॉय होगा भयंकर। नहीं तो जनरली ड्राइवर मिलता नहीं, आप खुद ही ड्राइव करो बैठ के, ठीक है।
Second, part of the month नहीं लोगे। मान लो आपको गाड़ी और ड्राइवर मिला है साढ़े नौ महीने के लिए, ठीक है, तो परक्विजिट आप नौ महीने का निकालोगे लोअर, अच्छी बात है। Part of the month will be ignored, यहाँ लिखा हुआ है, तो यहाँ बहस है ही नहीं। यहाँ कानून में लिखा हुआ है कि अगर आपको नाइन एंड हाफ मंथ्स के लिए मिला है तो आपको कितना लेना है, nine. Part of the month जो होता है ना थोड़ा बहुत, वो वो आपको हटा दो, तो ये भी अच्छी बात है ना तुम्हारे लिए। तीसरे, ये वाले केस में, पॉप वाले केस में तुमसे अगर हम कुछ भी ले रहे हैं तो वो माइनस नहीं करेंगे, because amount already एकदम कम है। चार नंबर स्टार है सर, यहाँ तुम्हारी बैंड बजा दी, यहाँ उन्होंने तुम्हारी बैंड बजा दी अच्छे से। चार नंबर में क्या लिखा है मैं बता रहा हूँ, सुनो। मान लो कंपनी ने आपको दो गाड़ी दे दी, तीन गाड़ी दे दी, चार गाड़ी दे दी, हो सकता है ऐसा, आप ऊंचे लेवल के एम्प्लॉई हो तो दो गाड़ियाँ दे दी, एक ऑफिस तुम्हारे लिए और एक तुम्हारे परिवार के लिए। अगर कंपनी ने आपको मोर देन वन कार दिया है, मोर देन वन कार, तो एक कार को हम पॉप मानेंगे जो अभी पढ़ के है सोलह सौ, अठारह सौ, चौबीस सौ वगैरह, और बाकी जितनी गाड़ियां हैं उनको हम फुल्ली पर्सनल मान लेंगे। फुल्ली पर्सनल समझते हो ना, एकदम गंदा वाला केस। मतलब होना क्या चाहिए था कि अगर हमको दो गाड़ी दिया है तो एक को बोलो फुल्ली ऑफिशियल, एक को बोलो फुल्ली पर्सनल। बोला नहीं, फुल्ली ऑफिशियल तो मानेंगे ही नहीं, एक को मानेंगे पॉप और एक को मानेंगे fully personal. Highlighter, okay clear है। अब आओ सम्स करते हैं इसके, बड़े मस्त सम्स है छोटे छोटे। पहला सवाल, इसमें तीन सवाल है टोटल, वन टू और अगले पेज में थ्री। नंबर वन, कोई भी सवाल को जब तुम पढ़ते हो ना तो सबसे पहले बगल में लिख लो कि केस कौन सा है, ठीक है, मैं बता रहा हूं। Number one, the employer provided the car to the employee for his personal use, fully personal, बगल में लिखो फुल्ली। सर ये सबसे बकवास केस होता है, फुल्ली पर्सनल में सब कुछ जोड़ जाड़ के बढ़ा देते हैं हम लोग, गाड़ी का खर्चा, आर एम सी, ड्राइवर सब, ठीक है। पढ़ो, the cost of the car is चार लाख, तो चार लाख का दस परसेंट चालीस हजार, and the running and maintenance charges are borne by the employee. अच्छा, खर्चे वो खुद दे रहा है तो वो तो ऐड नहीं होगा ना, गाड़ी के खर्चे वो एम्प्लॉय खुद दे रहा है तो वो ऐड नहीं होगा, तो केवल गाड़ी की कीमत लेनी है हमको, तो ten percent of the cost of the car which is how much, बीस हजार रुपया तो लेना नहीं है, because वो तो मिला नहीं ना, वो तो तुम अपने जेब से दे रहे हो, ठीक है, क्लियर है ये scene. Next sir, the employer provides his own car of two litre capacity, मतलब बड़ी गाड़ी है, टू लीटर मतलब दो हज़ार सी सी, सोलह सौ के ऊपर हो गया तो बड़ी गाड़ी है, for private and official use, मतलब पॉप। सर पॉप का केस है, गाड़ी गिवन बाय एम्प्लॉयर, ये बोल दिया है। अब बस हमको ये चेक करना है खर्चे कौन दे रहा है। आओ पढ़ते हैं। Cost of the car is पांच लाख, कोई फर्क पड़ता है इस बात से? काटो। The employer spends पचास हजार on running and maintenance of the car and pays अठारह हजार as salary to driver. तो रनिंग एंड मेंटेनेंस के खर्चे कौन दे रहा है? एम्प्लॉयर। तो it's a case of employer employer, ठीक है। एक बार आपको पता चल गया कि केस ये वाला है, अब उसके बाद अंदर के अमाउंट से आपको मतलब ही नहीं है। गाड़ी की कीमत पांच लाख, I don't care. Running maintenance दिया हुआ है पचास हजार, फर्क नहीं पड़ता। ड्राइवर का खर्चा अट्ठारह हजार, फर्क नहीं पड़ता। ऐसे केस में फिक्स्ड फॉर्मूला है, ऐसे केस में फिक्स्ड फॉर्मूला है। वो फिक्स्ड फॉर्मूला क्या है याद करो, याद करो, पॉप एम्प्लॉयर एम्प्लॉयर, तो दोनों चीज एम्प्लॉयर का use of the car plus खर्चे ऑफ the car, तो वैल्यू ज्यादा होगा, अठारह सौ रुपया या चौबीस सौ रुपया। बड़ी गाड़ी है दो लीटर तो चौबीस सौ रुपया पर मंथ, प्लस ड्राइवर भी तो दे रहा है तो चौबीस सौ प्लस नौ सौ, ये पर मंथ है इंटू ट्वेल्व। अच्छा तुमसे कुछ रिकवर भी कर रहा है वो पांच हजार रुपया, कोई फर्क पड़ेगा? Recovery is not deducted, ये कोई फिगर मेरे काम का नहीं है, फिक्स्ड फॉर्मूला है एकदम। वो एक एम्प्लॉयर एक्चुअल खर्च कितना दे रहा है ड्राइवर को या गाड़ी का खर्च तुमसे कितना ले रहा है, इन सब से अमाउंट से कोई मतलब है ही नहीं, फिक्स्ड अमाउंट। बड़ी गाड़ी है, पॉप एम्प्लॉयर एम्प्लॉयर, तो आंसर दो ही होगा, अठारह सौ या चौबीस सौ। तो बड़ी गाड़ी है तो चौबीस सौ प्लस ड्राइवर भी मिल रहा है तो नौ सौ जोड़ दो, चौबीस सौ प्लस नौ सौ इकतीस सौ, इकतीस सौ इंटू बारह, बोलो आ गया परक्विजिट वैल्यू, क्लियर है। होता क्या है सर, मैक्सिमम स्टूडेंट्स को ना दो लेवल पे प्रॉब्लम है, उनको ये क्लैरिटी नहीं होती, वो बेचारे कंफ्यूज रहते हैं। जैसे मैंने तुमको आज तुमको मैंने पढ़ाया ऑफिशियल टूर और ट्रांसफ़र में फ़र्क होता है, ये लोगों को क्लियर नहीं होता, उनको समझ में नहीं आता, तो कोई बताता नहीं, इससे दिक्कत होता है। तो इसीलिए मैं तुमको सारी चीज़ें शुरू से एकदम सजा कर बता रहा हूँ ताकि तुम्हारा क्लैरिटी रहे। दूसरा दिक्कत क्या आता है याद करने में, इसीलिए मैंने इसको इतना सुंदर से सजा के डिज़ाइन बनाया कि याद रह जाए कि सम्स देखते पहले देखो कि कौन सा केस है, पॉप एम्प्लॉयर एम्प्लॉयर कि एम्प्लॉयर एम्प्लॉय। अगर एम्प्लॉयर एम्प्लॉयर वाला केस है तो अठारह सौ चौबीस सौ, अगर एम्प्लॉयर एम्प्लॉय वाला केस है तो छह सौ नौ सौ, और फिर तुम आगे बढ़ो तो आराम से याद रहेगा।
Third case, the employer provides a छोटा गाड़ी one point four litre capacity, one point four litre तो छोटा गाड़ी हो गया, सोलह सौ सीसी से कम है, for private and official use, मतलब पॉप। गाड़ी किसने दी है? बॉस ने। अब मुझे देखना है खर्चे कौन दे रहा है। The cost of the car is तीन लाख, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। एम्प्लॉय इनकर्ड पाँच हजार एज रनिंग एंड मेंटेनेंस, तो यानी खर्चे कौन दे रहा है? एम्प्लॉय। तो केस है एम्प्लॉयर एम्प्लॉय, गाड़ी बॉस की, खर्चे एम्प्लॉय के, तो केस कौन सा है? Employer employee. ऐसे केस में आंसर दो ही हो सकता है, छह सौ या नौ सौ। तो गाड़ी तो छोटी है सर, वन पॉइंट फोर लीटर, तो छह सौ रुपया लेंगे। अच्छा, ड्राइवर का छह सौ जोड़ेंगे कि नहीं जोड़ेंगे? सर कुछ बोला है आपको ड्राइवर के बारे में? तो अज्यूम है कि it is self driven. Self driven मतलब टेस्ला नहीं है, मतलब एम्प्लॉय खुद ड्राइव कर रहा है, ठीक है। <laughs> इधर तो छह सौ में छह सौ और जोड़ने की जरूरत नहीं है, इंटू ट्वेल्व जोड़ो, बोलो सेवेंटी टू। एम्प्लॉय का एक्चुअल खर्च पाँच हज़ार है कि नहीं, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, स्टैंडर्ड वैल्यू है। हो रहा है कि नहीं सम तुमसे आराम से। अब ये देखो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी बवाल है, ये आज नहीं होगा। आपको दो गाड़ियां मिली है, तो जब दो गाड़ियां मिलती है तो मालूम है ना, एक को मानेंगे पॉप और एक को मानेंगे फुल्ली पर्सनल। तो सवाल ये उठता है किस गाड़ी को पॉप माने, किसको फुल्ली पर्सनल। आपको तो ऐसा करना चाहिए जिससे अल्टीमेटली वैल्यू कम निकल के आए। तो उसी पे सवाल है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, बहुत ही ब्यूटीफुल सवाल है। I will do it tomorrow, ठीक है। आज यहीं पे स्टॉप करते हैं, कल कंटिन्यू करेंगे Motor Car. Thank you.